सर ये बैंक audit बहुत बड़ा चैप्टर लगता है, कहीं ना कहीं इसको रिवाइज करने में हमें बहुत सारा टाइम लग जाता है, तो क्यों ना आप हमको एक प्यारी सी रिवीजन करा दो जहां पे जितनी भी चीजें आपके नोट्स में दे रखी हैं हम इनको आराम से रिवाइज कर लें कम से कम टाइम में। तो दोस्तों एक घंटा, एक घंटे में आपको पूरा का पूरा बैंक audit में आपको रिवाइज कराने वाला हूं। ट्रस्ट मी, मजा आ जाएगा। बस आपने अपने जो क्लास में हमने नोट्स लिखे थे और जो आपकी बुक है उसको साथ लेके बैठना है and you will enjoy this part. मेरी आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है, अपनी अटेंडेंस जरूर लगा देना वीडियो को लाइक करके, ताकि ये बाकी CA Inter स्टूडेंट्स तक भी पहुंच सके। Now enjoy this revision.
Sir bank audit की रिवीजन में सबसे पहले आपको ध्यान रखना है टाइप्स ऑफ बैंक, बड़ा प्यारा टॉपिक है सर। बड़े बड़े प्यारे टॉपिक में अपने को क्या करना है, मैंने कहा सबसे पहले एक बार फ्लो रिवाइज कर लेते हैं। इसमें अपने कौन कौन से बैंक आते हैं सर? एक आते हैं अर्बन वाले, एक आते हैं रूरल वाले, एक आते हैं अर्बन वाले, एक आते हैं रूरल वाले। तो अर्बन वालों को क्या बोलते हैं? Commercial bank. इन कमर्शियल बैंक का काम क्या है? They provide a variety of products and services. काम है डिपॉजिट लो, लोन दो, डिपॉजिट लो, एडवांसेस दो। तो इनके दो ही काम है, accepting the deposit, giving the advances, that's it, that's it sir. अब जो रूरल एरियाज में बैंक है उनको बोलते हैं आरआरबी। सर आरआरबी की स्पेशलिटी क्या है? ये रूरल एरियाज को कैटर करते हैं, जो रूरल एरियाज की फाइनेंशियल और बैंकिंग नीड्स है उनको मीट करने में हेल्प करते हैं। ठीक है सर। अब इन बैंक्स की खासियत है, इनके नाम में आते हैं ग्रामीण, पंजाब ग्रामीण बैंक, त्रिपुरा ग्रामीण बैंक, इलाहाबाद ग्रामीण बैंक और आंध्र प्रदेश ग्रामीण विकास बैंक। तो जब भी नाम में ग्रामीण दिखे मतलब ये आरआरबी है। अब इसके बारे में हमने आगे एक चीज और पढ़ी थी, जो रीजनल रूरल बैंक है उस पर फ्रॉड की रिपोर्टिंग नहीं लगती। ये एक छोटा सा ट्रिविया ध्यान रखना, जो रीजनल रूरल बैंक है उस पर फ्रॉड की रिपोर्टिंग नहीं लगती। ये बच्चे ने डाउट भी पूछा था। ठीक है सर। इसके बाद अब एक बात बताओ, क्या रूरल एरियाज के साथ हमको कॉपरेट करना चाहिए? हाँ सर, कॉपरेट करना चाहिए, क्योंकि रूरल एरियाज के बैंक स्मॉल हैं, क्योंकि रूरल एरियाज के बैंक स्मॉल हैं, हमें उनके साथ कॉपरेट करके उनको पेमेंट देके डेवलप करा देना चाहिए। क्योंकि रूरल एरियाज के बैंक स्मॉल हैं तो हमें उनके साथ कॉपरेट करके पेमेंट देके उनको डेवलप करा देना चाहिए। तो इससे तुमको सारे बैंक्स याद आ जाएंगे। एक बार फटाफट गो थ्रू करा दो मुझे। कोऑपरेटिव बैंक क्या है? कमर्शियल जैसे ही है, कमर्शियल जैसे ही है, बस कोऑपरेटिव सोसाइटीज एक्ट 1912 के अंदर रजिस्टर्ड है। दो तरह की सोसाइटीज होती है सर, क्या? एक तो सिंगल स्टेट वाली, एक फैली हुई, यानी मल्टीपल स्टेट्स में। तो जो सिंगल स्टेट वाली वो single state cooperative society act में होगी, जो मल्टी स्टेट में वो multi state cooperative society act में होगी, और इनके नाम में कोऑपरेटिव आता है। और जो जिसमें नहीं आता उसमें आता है सहकारी, जिसमें कोऑपरेटिव नहीं आता उसका उसमें आता है सहकारी। सहकारी का क्या मतलब है? छत्तीसगढ़ राज्य सहकारी बैंक मर्यादित, मर्यादित मतलब लिमिटेड। तो ये आपने एक बेसिक बात ध्यान में रख के चलनी है। फिर हमने बात करी पेमेंट बैंक की, ये है पेटीएम पेमेंट बैंक। अब इन पेमेंट बैंक का बात क्या है ना, ये आधे अधूरे बैंक है सर। आधे अधूरे मतलब they can accept the deposit limited but they can't give loan, they can't give a credit card. तो ये है आधे अधूरे बैंक। तो सर आधे अधूरे बैंक में तुमको बस ये बात ध्यान रखनी है। और इसमें कुछ था क्या? मैंने कहा नहीं, करंट और सेविंग अकाउंट ले सकते हैं, लोन्स नहीं दे सकते, क्रेडिट कार्ड नहीं दे सकते। नाम है Paytm payment bank, Airtel payment bank, जिसमें भी नाम है पेमेंट बैंक वो पेमेंट बैंक। ठीक है सर। फिर आता है डेवलपमेंट बैंक, ये अपन बचपन से पढ़ रहे हैं, सिडबी, नबार्ड, इडबी, ठीक है, क्यूट क्यूट से नाम है। इनमें क्या है, इंडिया को डेवलप करना है। इंडिया का डेवलपमेंट कब होगा? जब इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होगा, रोड बनेगी, पुल बनेंगे, मजा आएगा। तो मैंने कहा ये मजा मैं सबको देना चाहता हूं। तो provide the funds, provide the funds for infrastructure facilities. Got it, got it sir. And last में आता है स्मॉल फाइनेंस बैंक। ये बैंक छोटे नहीं है, बट ये छोटे लोगों की मदद करते हैं, यानी they provide the financing facility to the unserved, जिनकी कोई मदद नहीं कर रहा, अनसर्व्ड, अन, एक और अन था, अनऑर्गेनाइज्ड, अनसर्व्ड एंड, तुम भी तो ऐसे याद करते हो ना, एक और अन था सर, याद नहीं आ रहा, but unserved and unorganised sector like small and marginal farmers, like your small and medium enterprises. ठीक है सर। फिर आता है सर आरबीआई, बैंकों का बैंक आरबीआई। इसका क्या फंक्शन है? कुछ नहीं, पहले फाइनेंशियल सिस्टम बनाओ, फिर उसको रेगुलेट करो, फिर गवर्नमेंट के साथ बैठ के पॉलिसी पॉलिसी खेलो, ठीक है सर। एंड लास्ट में क्या करता है, रेगुलेट करता है एक्टिविटीज को। अब इसके इंपॉर्टेंट फंक्शंस ध्यान रखना, दो फंक्शन करेंसी वाले, issue the currency, regulate the currency. अगले दो फंक्शन थे बैंकर वाले, क्या ये अपना बैंक है? मैंने कहा नहीं, ये बैंक है बड़े लोगों का, गवर्नमेंट का बैंक और बैंकों का बैंक। एंड लास्ट में ये रेगुलेट करता है, तो रेगुलेट हमेशा लास्ट पॉइंट रहेगा, ध्यान रखना, ऊपर भी लास्ट पॉइंट, यहां पे भी लास्ट पॉइंट। अब सर इसके बाद आता है रेगुलेटरी फ्रेमवर्क। क्या आपको ये जानना जरूरी है बैंक के ऊपर कौन से लॉज लगते हैं? हाँ सर, क्योंकि अगर कल को उन्होंने कोई नॉन कंप्लायंस करी तो पेनल्टी लगेगी, पेनल्टी लगी तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट पे इंपैक्ट आता है। सो इट्स वेरी वेरी, अरे very very important to know bank के ऊपर कौन कौन से लॉज एंड रेगुलेशन लगते हैं। तो मैंने कहा सबसे बेसिक एक्ट से स्टार्ट करते हैं, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949, ठीक है सर। अब इसके बाद सर अगला कौन सा आता है? मैंने कहा छह साल बाद एसबीआई आई, यानी 1955 में एसबीआई एक्ट आया, उसके चार साल बाद उसकी सब्सिडरी पैदा हुई, उसका नाम क्या था? एसबीआई सब्सिडरी एक्ट 1959। तो 49 से 59 तो हो गए। फिर basic basic act, companies act आ गया, आईटी एक्ट आ गया और पमला आ गया 2000 और 2002। अब सर आता है स्पेशल क्वेश्चन, अगर सपोज कल को खुदा ना खास्ता मैं बैंक audit करने पहुंच गया, तो सर एक बात बताओ, मुझे किन किन खास बातों का ध्यान रखना पड़ेगा, ऐसी अनयूजुअल चीजें क्या है, पेक्यूलियरिटी क्या है, बोलो मेरे साथ, पेक्यूलियरिटी क्या है सर? पेक्यूलियरिटी का क्या मतलब होता है? अनयूजुअल थिंग्स अबाउट बैंक। तो सारे बच्चों ने बोला सर इसकी ब्रांचें फैली हुई हैं, यानी it has a very wide geography spread, बहुत फैला हुआ बैंक है। और जैसी ब्रांच में जाते हैं अलग अलग प्रोडक्ट्स और सर्विसेज है, large number of products and services. अब इतने प्रोडक्ट्स हैं तो इतनी ट्रांजैक्शन है, इतने प्रोडक्ट हैं तो इतनी सारी ट्रांजैक्शन है, यानी लास्ट पॉइंट क्या था? Huge volume of transaction. अब सारे बच्चे बताओ ये सारा मामला समेटा कैसे जा रहा है? ये जो सारा मामला है ये समेटा कैसे जा रहा है? Through the use of technology, extensive use of technology. और ऊपर देख कौन रहा है सर? ऊपर है आंख आरबीआई की, यानी vigilance, vigilance by the regulator. जो रेगुलेटर है वो इन पे विजिलेंस बना के बैठा है। क्लियर है? जल्दी से बताओ, अगर पेक्यूलियरिटी का क्वेश्चन आएगा तो पांच में से पांच लाओगे नहीं लाओगे मित्रों? लाएंगे सर।
डन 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 डन। अब सर अगला सवाल, बैंक audit में आपकी अप्रोच क्या रहेगी? तो सबसे पहले प्लान की बात करेंगे। प्लान का क्या मतलब होता है? रैप और फैप। यहां पे फैप की बात नहीं करनी, रैप की बात करनी है। Risk assessment procedure, understand the entity and its operation, मैंने कहा very good. Nature and level of operation. अब इस ऑपरेशन में इनहेरेंट रिस्क है और कंट्रोल रिस्क। इनहेरेंट रिस्क का नाम क्या था, भूल गए? अरे भूल गए सर। इनहेरेंट रिस्क का नाम क्या था? Adverse. Adverse, nature of adverse feature, ठीक है सर। कंट्रोल रिस्क का नाम क्या था कि इन लोगों ने कंट्रोल से कितना कंप्लाई किया, इन लोगों ने कंट्रोल से कितना कंप्लाई किया, कंप्लायंस कितनी है। एंड लास्ट में सर मैंने कहा रोमम की बात हो गई, इनहेरेंट रिस्क भी आ गया, कंट्रोल रिस्क भी आ गया, मिलाया तो रोमम। इसके बाद जो बड़ी रिस्क है audit रिस्क, आपने audit रिस्क देखनी है अगर कंट्रोल्स में कोई डेफिशिएंसी मिलती है तो, ठीक है, ठीक है सर। अब सर आता है कंट्रोल एनवायरनमेंट, ये मैंने आपको कहा था एक बार इसकी जो क्वेश्चन वाली टेबल है आईसीए के स्टडी मटेरियल से देख लेना। फिर आता है सर एंगेजमेंट टीम की discussion, important topic from exam point of view. एक एंगेजमेंट टीम क्या अच्छी अच्छी बातें करती है, चिंता करती है? सर चिंता किसको लेके? मिसस्टेटमेंट को लेके। मिसस्टेटमेंट कैसे होती है? एरर्स और फ्रॉड। तो जल्दी से एरर और फ्रॉड वाले तीन पॉइंट बताओ। ऐसे एरर जो होने वाले हैं या ऐसे एरर जो पास्ट में हो चुके हैं। तो चिंता किसकी होती है? या तो फ्यूचर की या पास्ट की, प्रेजेंट की कोई चिंता ही नहीं है। तो errors which are likely to occur और errors which have identified in the past, fraud which can happen in the bank, यानी method by which the fraud can be perpetrated by the bank personnel और others in relation to the financial statement. Financial statement में क्या आता है? अकाउंट बैलेंस आते हैं और डिस्क्लोजर्स आते हैं, ठीक है सर। अब तुम क्या करोगे सर? रिस्पॉन्ड करेंगे। We will respond to the three types of risk, EPS, engagement risk, pervasive risk, specific risk. आहा, engagement risk, pervasive risk, specific risk. एक और बार, engagement risk, pervasive risk, specific risk. Very very good. अब इसके बाद रिस्पॉन्ड करने के लिए मैंने क्या कहा था? अलर्ट रहना, यानी प्रोफेशनल स्केप्टिसिज्म, दोनों के दोनों पॉइंट हो गए। कम ऑन, देखो आराम आराम से हो रहा है, इसका मतलब ये नहीं कि आसान है, तुमने मजे ले लिए पूरे क्लास में। You people are now pro. अब आओ मेरे साथ, advantages of this discussion. Advantage simple सी बात है, तुमको फ्रॉड का पता लगेगा, तुम रिस्पॉन्ड करोगे to the three types of risk. अब असली में रिस्पॉन्स कैसे कर रहे हैं? दो लोगों को लगा के, एक्सपीरियंस टीम मेंबर और एक्सपर्ट। तुमने कहीं ना कहीं एक्सपीरियंस टीम मेंबर भी लगाया और एक्सपर्ट भी लगाया। डन डन सर। फिर हमने छोटी छोटी बातें की थी यार, मतलब क्या क्या पढ़ते हैं ना, मतलब अपॉइंटमेंट ऑफ ऑडिटर, कौन ऑडिटर अपॉइंट करेगा? सर अगर बैंकिंग कंपनी है तो कंपनी में तो शेयर होल्डर ही करते हैं एजीएम में, वेरी गुड। और अगर ये नेशनलाइज्ड बैंक है तो बोर्ड ही करेंगे, यानी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। दोनों केस में अप्रूवल किसका लगेगा? आरबीआई का। और तीसरा केस क्या है सर? तीसरा केस है रीजनल रूरल बैंक। सर हम जा नहीं पाएंगे, बहुत रूरल एरिया में है, तो बैंक को क्या बोला? खुद ही कर ले। हमने बैंक को क्या कहा? खुद ही कर ले, बट क्योंकि तू छोटा बैंक है ना, तेरे को अप्रूवल लगेगा। क्योंकि तू छोटा बैंक है ना, रूरल बैंक है, तो तेरे को अप्रूवल लगेगा। सर अप्रूवल किसका? सेंट्रल गवर्नमेंट का, ठीक है, ठीक है सर। फिर हमने बात करी रेमुनरेशन की, बड़ा सिंपल है, जैसे सेक्शन 142 में होता है वही होगा अगर कोई बैंकिंग कंपनी है। But if it is a government वाला बैंक, यानी it is a nationalised bank और इट इज अ एसबीआई, यानी उसमें गवर्नमेंट की फील है, तो बताओ गवर्नमेंट को पैसा कौन देगा, किसके पास नोट छापने की मशीन है रेम्यूनरेशन के लिए? आरबीआई। तो हम आरबीआई से लेंगे। अब यहां पे अप्रूवल आएगा या कंसल्टेशन? कंसल्टेशन। आरबीआई बड़ी पार्टी है तो आरबीआई कंसल्टेशन लेती है सेंट्रल गवर्नमेंट की। फिर हमने बात की थी ऑडिटर रिपोर्ट की। सर ऑडिटर रिपोर्ट हमने किसकी बात की थी? नेशनलाइज्ड बैंक और एसबीआई दोनों की सेम ही होती है। वही दो पॉइंट तो हमारे 143.3 वाले हैं, पहले लॉ में पढ़े फिर audit में भी पढ़ लिया, अब तो याद ही हो गए हैं कि सबसे पहले हमको वो इन्फॉर्मेशन और एक्सप्लेनेशन मिली कि नहीं जो चाहिए थी। Financial statement true and fair view देते हैं, प्लस जिन ब्रांचेस तक हम पहुंच नहीं पाए वहां से समराइज रिटर्न्स आए। फिर सर अगला पॉइंट पता है किसको याद आएगा? जिसके पास पावर है। अगला पॉइंट उसी को याद आएगा जिसके पास पावर है, क्योंकि पॉइंट ही पावर के बारे में, यानी whether the transactions done by the bank were within the powers और not, and last point is any other matter. ये तो सबको याद आ जाएगा। ठीक है सर। अब आता है लफार। सर ये लफार क्या था? कुछ नहीं होती, चेकलिस्ट होती, yes no yes no yes no करना होता, काम खत्म। अब मुझे बताओ ये जो लफार है एल एफ ए आर, ये मेरा काम बढ़ गया? हाँ सर। तो ये टर्म्स ऑफ अपॉइंटमेंट में लिखी होनी चाहिए, तभी देंगे वरना नहीं देंगे। ठीक है सर। अब ये जो देनी है इसमें लिखना क्या है? बोलो जा पूछ क्या। सारे बच्चे बोलो जा पूछ क्या। किससे पूछ क्या? आरबीआई से। यानी इसमें जो मैटर्स टू बी स्टेटेड होंगे that will be specified by RBI. कब तक देनी है जल्दी से बताओ सारे बच्चे चैट बॉक्स में। हमें जो लफार देनी है वो देनी कब तक है? It should be submitted before what? सावन से पहले सर। सावन का महीना पवन करे शोर, शोर नहीं बाबा शोर। मैंने कहा शोर का क्या मतलब है? 30 जून एवरी ईयर, यानी जुलाई में बारिशें शुरू हो जाती है तो जुलाई आने से पहले पहले आपको देना पड़ेगा, यानी 30 जून से पहले पहले देना पड़ेगा, ये बात आपको ध्यान रखनी है। और इसके बाद क्या था, देने से पहले प्लानिंग करेंगे, अगर चाहो तो समरी वगैरह डाल देना। ठीक है सर। अब आता है reporting of fraud to RBI. बड़ा ही सिंपल टॉपिक, बड़ा ही सिंपल टॉपिक, कोका कोला वाला टॉपिक। कोका कोला तू बताना इसमें क्या था सर? आरबीआई ने ना सर्कुलर निकाला है। ओ कौन सी कमेटी को इंप्लीमेंट करने के लिए सर? कोला कमेटी। अब ये याद नहीं आ रहा कोला में क्या था, मैंने कहा रिवाइज करते हैं। कोला कमेटी का मतलब था कमेटी ऑन लीगल एस्पेक्ट, यानी अगर कल को कोई फ्रॉड होगा तो क्या लीगल लॉज एंड रेगुलेशन रहेंगे वो ध्यान रखना है। Committee on legal aspects for bank frauds. ठीक है सर। अब इसमें क्या लिखा है? इसमें लिखा है अगर कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट है यानी प्रोफेशनल अकाउंटेंट है, if there is a professional accountant, वो कोई सा भी audit कर रहा हो, internal external institutional, internal external या इंस्टीट्यूशनल, और उसको कल को कोई फ्रॉड मिला तीन तरीके का, susceptibility to fraud, fraudulent activity या फ्रॉड की खुशबू आई, यानी ही स्मेल्स फाउल प्ले, तो उसको ही need to report to the regulator, और अगर नहीं बताया तो उसके खिलाफ लीगल एक्शन होगा। That will be making him liable for legal action. So in other words if a member finds a fraud report to RBI. इसके बाद हमने दो एसेज का तड़का लगाया था, वो बताओ तो मैं मानू, वो बताओ तो मैं मानू, कौन से दो एसेज का तड़का लगेगा, एक ऐसे और दूसरा ऐसे, और उन्होंने क्या क्या बताया था वो भी बताना पड़ेगा भाई साहब, ऐसे छोड़ेंगे नहीं तुमको हम।
250, वेरी गुड, और 240। 250 ने क्या कहा था? लॉ ऊपर या कॉन्फिडेंशियलिटी? जल्दी से बताओ, लॉ ऊपर या कॉन्फिडेंशियलिटी? सर लॉ ऊपर। Confidentiality will be overridden by the law. Confidentiality नीचे, इसके ऊपर लॉ, तो confidentiality will be overridden by the law, very good. और 240 ने क्या किया? इसने बताया तुम्हारा काम है रीजनेबल अश्योरेंस लेना। आइला की बात की थी रुचिका जी, आहा क्या बात है, इन्होंने बोला था आइला की बात की थी। सुबी ने भी बिल्कुल सही बताया, एकदम धूम मचा दी मैंने इसका, एकदम बढ़िया वाला जवाब, वेरी गुड, रीजनेबल अश्योरेंस, शाबाश। जिस जिस बच्चे ने 240 250 की रेफरेंसिंग दी है, ताली बजा दो अपने लिए, धूम तो मचा रहे हो तुम लोग, एकदम क्लासिक, वेरी गुड। अब सर इसके बाद क्या? मैंने कहा कुछ नहीं, आरबीआई के साथ साथ चाहो तो आप बैंक का जो टॉप पे लोग होते हैं, एमडी होते हैं, सीईओ होते हैं, सीएमडी होते हैं, इन सबको भी आप बता सकते हो, वेरी गुड। इसके बाद सर हमने कौन सा टॉपिक पढ़ा था? टाइप्स ऑफ रिपोर्ट्स। ये तो बड़ा सिंपल था sir, rhyming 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 का क्या मतलब था? एलएफएआर, आईसीएफआर, एसएलआर, ठीक है। फिर चुपचाप बैठ जाओ। सिट, सिट का मतलब था serious irregularity, income recognition, asset classification, and T का मतलब था ट्रेजरी ऑपरेशन। फिर मैंने दो बातें करी थी सर, क्या क्या? एक तो घोष कमेटी, घोष का मतलब है बकरा, बकरे के साथ क्या हुआ? फ्रॉड। मैंने कहा वेरी गुड, तो घोष कमेटी में फ्रॉड वाली बात याद रहेगी। और उसके बाद जिलानी जलजीरा, जिलानी कमेटी मतलब जलजीरा आपके पेट को कंट्रोल में रखता है, पाचन शक्ति को कंट्रोल में रखता है, तो यानी जिलानी कमेटी किसकी बात करती है? Internal control. सर सबसे पहले आज हमने क्या पढ़ा? मैंने कहा हमने पढ़ी एडवांसेस। एडवांसेस का क्या मतलब होता है? एक है बैंक, एक है बोरोवर, कम ऑन, एक है बैंक, एक है बोरोवर, और बोरोवर को चाहिए पैसा या बोरोवर को चाहिए कोई क्रेडिट फैसिलिटी। तो बैंक क्या कहता है? मनी और क्रेडिट देता है इसको, पर साथ ही साथ एक एग्रीमेंट करता है कि भाई मेरा ये पैसा वापस लौटा देना। That means the money will be repaid and it is a asset for the bank obviously. अब सर क्या टाइप्स ऑफ एडवांसेस होते हैं? तो मैंने कहा टाइप्स ऑफ एडवांसेस की अगर हम बात करें तो दो तरह के एडवांसेस होते हैं, एक होते हैं फंडेड, एक होते हैं नॉन फंडेड। या आप ऐसा कह दो एक असली एक बकवास नकली। सर असली वाले कौन से? फंडेड वाले, जिसमें एक्चुअली में फंड्स ट्रांसफर होते हैं, यानी there is a actual transfer of funds from the bank to the borrower. इसमें एग्जांपल में आप कुछ भी ले लो, लॉन्ग टर्म लोन ले लो, short term credit, cash credit facility ले लो, ओवरड्राफ्ट ले लो, जो चाहिए वो ले लो, ठीक है सर। इवन स्टाफ लोन वगैरह भी इसमें आ जाएंगे। तो दो तीन एग्जाम्पल बस ध्यान रखना, बाकी रीड कर लेना। अब आते हैं non funded facility. Sir non funded में क्या है ना, नाम का लोन है, पैसा दिया तो नहीं, जैसे कि बैंक गारंटी, जैसे कि letter of credit, so these do not involve transfer of funds, ठीक है सर। अब सर इसके बाद क्या आएगा? इसके बाद आता है classification of advances. Sir classification of advances ही तो पढ़ रहे थे, मैंने कहा उसी का सेकंड क्लासिफिकेशन की बात कर रहा हूं, sector wise. Sir sector wise का क्या मतलब था? सेक्टर 4, सेक्टर 58, सेक्टर 66, नहीं, वो घर वाले सेक्टर की बात नहीं कर रहे, यहां हम बात करेंगे प्रायोरिटी लेंडिंग सेक्टर। सर ये जो प्रायोरिटी लेंडिंग सेक्टर है, इनको क्या लेंडिंग करनी है, किन टर्म्स एंड कंडीशन पे करनी है, कितना परसेंटेज करनी है, इस सब के लिए आरबीआई आपको गाइडलाइन करता है, ठीक है सर। प्रायोरिटी सेक्टर में आपकी गाइडलाइन क्या चीजों के बारे में बात करेगी, आप इनको कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट दोगे, आपको इनका लोन रिजेक्ट कब करना है, सैंक्शन कब करना है, अगर सैंक्शन करना है तो डिसबर्समेंट कैसे होगी, ये बेसिक बेसिक बातें ये हमको समझा के चलते हैं।
प्लस आरबीआई इनको टारगेट देता है। सर टारगेट किस तरीके से? टारगेट में वो इनको बोल सकता है कि अगर आप 100% एडवांसेस दे रहे हो तो उसमें से 20% तो प्रायोरिटी सेक्टर को टारगेट दे दिया। एंड लास्ट में से प्रायोरिटी सेक्टर में क्या आता है, सिंपल सी बात है, एग्रीकल्चर, एजुकेशन, हॉस्पिटैलिटी, इंफ्रास्ट्रक्चर, ये बेसिक बेसिक चीजें इसमें आ जाती है, एमएसएमई, मीडियम स्मॉल एंटरप्राइजेस, ठीक है सर। अब इसके बाद हमने डिस्कस किया था nature of security, that is the primary security और कोलेटरल सिक्योरिटी। प्राइमरी सिक्योरिटी और कोलेटरल सिक्योरिटी बड़ा सिंपल टॉपिक है सर। इसका क्यों? सपोज अपना कोई दोस्त है जिसका नाम है विशाल। अब विशाल को कोई वर्किंग कैपिटल लोन चाहिए, तो अगर इसको वर्किंग कैपिटल लोन चाहिए तो वर्किंग कैपिटल के लिए क्या प्लेज कराएगा सर? इन्वेंट्री प्लेज कराएगा। ये कहीं ना कहीं इन्वेंट्री की प्लेजिंग करवा सकता है और इन्वेंट्री के बेसिस पे सिक्योरिटी ले लेगा। अब सर एक बात बताओ, सॉरी लोन ले लेगा, सिक्योरिटी कैसे ले लेगा, लोन ले लेगा। अब एक बात बताओ, क्या बैंक के दिल में धक धक होगी? जल्दी से बताओ, क्या बैंक के दिल में धक धक होगी? सर बैंक के दिल में धक धक क्यों होगी? बैंक के दिल में धक धक होगी क्योंकि उसको डर लगेगा कल को इन्वेंट्री की वैल्यू गिर गई तो मुझे एक एडिशनल सिक्योरिटी चाहिए। तो एडिशनल सिक्योरिटी के लिए मान लो इसने अपनी बिल्डिंग भी गिरवी रखवा दी, तो ये जो बिल्डिंग रखवाई, क्या ये प्राइमरी सिक्योरिटी है या कोलैटरल सिक्योरिटी है? This is a collateral security. So primary is the principal security जिसके बेसिस पे लोन मिलता है, collateral is a additional comfort जो आप बैंक को देते हो। अब कोलेटरल में सारे एसेट आ जाते हैं, तुमको जोन सा देना दे दो, टेंजिबल, इंटेंजिबल, मूवेबल, इमूवेबल। बोलो मेरे साथ, टेंजिबल, इंटेंजिबल, मूवेबल, इमूवेबल, सारे के सारे, सारे के सारे एसेट इसके अंदर आ जाते हैं। अब सबके एग्जांपल लिख देना। टेंजिबल एसेट में आपके आ जाएंगे प्लांटेशन ट्री, ये सब आ जाता है, बायोलॉजिकल एसेट। और टेंजिबल में आपकी वो आ जाती है बप्पी लहरी, ज्वेलरी वगैरह आ जाती है। हाँ सर, ज्वेलरी आ जाती है, आर्कियोलॉजिकल पेंटिंग, स्कल्पचर, ये सब आ जाता है। और बताओ सर क्या आता है? मैंने कहा मूवेबल एसेट्स में आ जाता है आपके गुड्स, शेयर सर्टिफिकेट्स, ये सब आ जाएगा। और इमूवेबल में आपने इमूवेबल प्रॉपर्टीज की बात करी थी, तो यही चार पांच बस आपको कैटेगरीज ध्यान रखनी है। अच्छा, इनटेंजिबल में अपन ने क्या ध्यान रखा था? गारंटी दो होती नहीं है, बट हमने बोला गारंटी दिखती नहीं है तो इनटेंजिबल है, तो जो भी गारंटी वाले पॉइंट्स हैं वो इसमें आ जाते हैं। यानी अगर कोई गारंटर की पर्सनल सिक्योरिटी वो इसमें आ जाएगी, या अगर किसी थर्ड पार्टी ने गारंटी वगैरह दे रखी है तो वो भी इसमें आ जाएगी। ठीक है सर। अब सर हमने डिस्कस किया था next topic, that was the modes of creating the security. अब सर ये modes of creating the security क्या थे? मैंने कहा बड़े सिंपल टॉपिक था। सबसे पहले आता है मॉर्गेज, यानी एक एक एसेट वाइज चलेंगे। जो इमूवेबल प्रॉपर्टीज हैं उसके केस में क्या आता है? मॉर्गेज, क्योंकि इमूवेबल प्रॉपर्टीज मोटी होती है तो उनके केस में मॉर्गेज। सर ऐसे बॉडी शेमिंग नहीं करनी चाहिए प्रॉपर्टीज की, मैंने कहा सॉरी। अब सर एक बात बताओ, मॉर्गेज दो तरीके के क्या होते हैं? एक होता है रजिस्टर्ड, दूसरे में अनरजिस्टर्ड मत बोल देना, बड़ा बकवास लगेगा, ऐसा लगेगा पढ़ के नहीं आए हो। रजिस्टर्ड और इक्विटेबल, ठीक है, ठीक है सर, क्योंकि मेरे दिमाग में भी ना ये आता है रजिस्टर्ड और अनरजिस्टर्ड। फिर मैं बताता हूं शुभम क्या कर रहा है यार, इक्विटेबल बोल, ठीक है बच्चे मजे करेंगे। तो मैंने कहा ध्यान रखना सारे के सारे बच्चे, एक है रजिस्टर्ड, एक है इक्विटेबल।
जो रजिस्टर्ड है उसका नाम में ही रजिस्टर्ड है तो एक रजिस्टर्ड मॉर्गेज डीड होगी, ठीक है सर। इसमें साइन कौन करेगा? मॉर्गेजर कि भाई हाँ मेरी प्रॉपर्टी तुम्हारी प्रॉपर्टी, ऐसे करके अपन मजे ले लेंगे। फिर आते हैं सर इक्विटेबल मॉर्गेज। इसमें क्या होता है ना, जो आपकी टाइटल डीड है लैंड एंड बिल्डिंग की वो आप सामने वाले को कर देंगे। हाँ मेघा कह रही है अस movement sir, very very good. अब सर ये आपको समझ आई बात, मैंने कहा वेरी गुड। अब आता है मूवेबल प्रॉपर्टी। जो मूवेबल प्रॉपर्टी है ना, इसमें दो तरीके की प्रॉपर्टी, दो तरीके से आप कर सकते हो सर। क्या, एक प्लेज और दूसरा क्या था, हिपोथिकेशन। जल्दी से बताओ, एक था प्लेज, एक था हिपोथिकेशन। प्लेज में क्या होता है, जो आपकी इन्वेंट्री है उसको आप डिलीवर करते हो, उसकी आप बेलमेंट करते हो, यानी बेलमेंट और delivery of the goods from the borrower to the bank. क्या तुम ओनरशिप भी ट्रांसफर कर रहे हो? मैंने कहा नहीं। अच्छा ये फिक्स्ड चार्ज है या फ्लोटिंग है? सर ये फिक्स्ड चार्ज है। सारे बच्चे बोलो ये फिक्स्ड चार्ज है because the charge is limited to the goods that are being transferred. Simple simple sir. अब इसी तरह मैं बात करूं हिपोथिकेशन की, sir hypothecation is a equitable charge. क्या प्यारी लाइन है ना, इक्विटेबल मतलब इक्विटी एंड रीजन, वही कीवर्ड लिखे आईसीआई में। इक्विटी एंड रीजन मतलब सिंपल सी बात है, यहां आप एग्रीमेंट करोगे बिकॉज ना तो आप ट्रांसफर कर रहे हो पोजेशन, ना आप ट्रांसफर कर रहे हो ओनरशिप, तो कैसे पता लगेगा कि आपने प्रॉपर्टी ट्रांसफर करी है इन्वेंट्री वाली? So you need to have a proper hypothecation agreement. Simple हो गया ये वाला पॉइंट सर। अब इसके बाद आता है सर अगला पॉइंट, क्या हम डेटर को भी ट्रांसफर कर सकते हैं? हाँ, इसको बोलते हैं असाइनमेंट, यानी आप असाइन कर सकते हो करंट और एनी फ्यूचर डेट, उसमें जो आपकी राइट है from one person to another person. मैंने कहा वेरी गुड। अब इसमें एक बात ध्यान रखना, ओनली द एक्शनेबल क्लेम्स। इसमें की पॉइंट क्या था, अनसिक्योर्ड डेटर, जो आपके अदर देन सिक्योर्ड है आप उनको ट्रांसफर कर सकते हो, यानी डेटर्स और लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी। एंड इसमें हमने एक मस्त बात करी थी सर, क्या थी जो मैं हमेशा भूल जाता हूं, कि अगर आपका जो असाइनी है, ठीक है, ये जो असाइनी है यानी बैंक है, इसके पास जो राइट है क्या वो एब्सोल्यूट है या कंडीशनल? सर वो एब्सोल्यूट है। दिस राइट इज एब्सोल्यूट, वो कंडीशनल नहीं है। तो अपन ने एक बात बोली थी ना, मेरा डेटर आज से तेरा हो गया, तो याद रखना वो डेटर पूरा हो गया, अब आपका उस पर कोई हक नहीं है। It is absolute right to the assignee. Got it? Got it sir. समझे नहीं समझे? समझ गए सर। अब इसके बाद हमने बात की थी सेट ऑफ की, तो नाम से पता लगता है कि डेबिट को क्रेडिट से सेट ऑफ मारो, यानी it is a statutory right जो क्रेडिटर के पास है कि वो क्या कर सकता है, जो डेटर के अकाउंट में एडवांस है और डिपॉजिट है, दोनों को एक दूसरे से सेट ऑफ मार सकता है। अब इसमें दो मसालेदार बातें सर, क्या क्या, जो मैं सेट ऑफ मार रहा हूं, क्या मैं वो सपोज एडवांस किसी और ब्रांच में है, डिपॉजिट किसी और ब्रांच में है, तो भी क्या सेट ऑफ हो सकता है? हाँ, for the purpose of set off branches are treated as a single entity, पहली लाइन। दूसरी इंपॉर्टेंट लाइन इसमें क्या थी सर? दूसरी इंपॉर्टेंट लाइन थी, झटका जो था मैंने आपको दिया था कि it is applicable also for time barred debts. जो डेट्स टाइम बार्ड हो चुके हैं, मतलब जिन पे आपको लग रहा था ये तो अब मैं रिकवर ही नहीं कर पाऊंगा, उनके भी आप डेबिट और क्रेडिट को सेट ऑफ कर सकते हो। राइट राइट सर। तो ये हमने बेसिक बेसिक बातें सीखी थी। इसके बाद मैंने आपको कुछ मजेदार पढ़ाया था क्या? हाँ सर, आपने एक बात पढ़ाई थी सर, क्या?
ऊपर दी गई हमने जितनी भी बातें करी कि भाई जो मैं इमूवेबल और मूवेबल प्रॉपर्टीज के बारे में करता हूं, क्या क्या पॉइंट थे? मोटी बिल्डिंग, तुमको याद तो मोटी से ही आता है ना, तो क्या बॉडी शेमिंग की बातें करते हो, ठीक है। मोटी बिल्डिंग का क्या मतलब था? हिपोथी, मोटी बिल्डिंग मतलब मॉर्टगेज, राइट। उसके बाद आते हैं लियन और हिपोथिकेशन। ये जो तीनों केसेस हैं इसमें जब बैंक प्रॉपर्टी को बेचेगा कैसे, उसके पास राइट टू लियन होनी चाहिए। So lien is basically a right, you can say it is a legal charge जो कहीं ना कहीं ओनर के कंसेंट से आप बनाते हो, ठीक है। Where you can seize and dispose of, come on, where you can seize the property and dispose of in the market. Clear है? क्लियर है सर। तो ये सारे पॉइंट्स को अपन ने याद रखने के लिए बहुत फालतू सी मेमोरी टेक्निक बनाई थी सर। इसका क्या नाम था? लस्सी पी के हिप्पो जैसे मोटे हो गए। कम ऑन, लस्सी पी के हिप्पो जैसे मोटे हो गए सर। लस्सी का क्या मतलब है? एल फॉर लियन, ए का मतलब असाइनमेंट, एस का मतलब था सेट ऑफ, लस्सी हो गया, पी के, पी फॉर प्लेज, के से कुछ नहीं है, हिप्पो, हिप्पो यानी हाइपोथिकेशन। डन डना डन डन। पेपर में भी मोटी पतली ही करके रहेंगे, हाँ वेरी वेरी गुड। अब इधर बताओ मुझे, ये फिर हमने क्या किया था ब्रेक के बाद? ब्रेक के बाद हमने टॉपिक पढ़ा था। हरे वाले कौन से हैं? स्टैंडर्ड लोन। लाल वाले गंदे वाले एनपीए। स्टैंडर्ड में क्या आते हैं? मैंने कहा अच्छे वाले और एसएमए वाले, मतलब स्टैंडर्ड के अंदर भी थोड़े अच्छे और कम अच्छे हैं, ये सबसे अच्छे हैं, ठीक है। तो स्टैंडर्ड रेगुलर एसेट। उसके बाद आते हैं सर थोड़े कम अच्छे जो मतलब बुरे बनने वाले हैं, इनको अपन बोलते हैं स्पेशल मेंशन अकाउंट। इसमें आते हैं एसएमए 0 1 2, 3 भी नहीं है, ठीक है, कल को तुम बोलो थ्री, थ्री नहीं है, एसएमए 0 1 2, ठीक है, ठीक है सर। जीरो में क्या आते हैं? ये आपके, आप ऐसा कह सकते हो these are overdue for let's say zero to thirty days, ऐसा लिखा नहीं बट मन, मन में मान सकते हो। एंड इनके अंदर से स्ट्रेस सिग्नल्स आ रहे हैं, यानी ये कहीं ना कहीं ऐसी फील दे रहे हैं कि ये पैसे देंगे नहीं। हो सकता है बोरो ने कॉल करके बैंक को बोला हो यार मैं इस बार तो पैसे नहीं दे पाऊंगा, तो इनके अंदर से स्ट्रेस के सिग्नल्स आ रहे हैं। या फिर which are overdue for let's say 31 to 60 days, या फिर एस एम ए टू जिसकी आप बात करते हो 61 टू 90 डेज। तो 90 डेज के बाद क्या लाल वाले आ जाएंगे, 90 डेज के बाद लाल वाले आ जाएंगे जिनको आप प्यार से बोलते हो एनपीए। अब एनपीए की सब क्लासिफिकेशन ध्यान रखना। सबसे पहले सब स्टैंडर्ड, यानी वो एनपीए जो 12 महीने तक है, आप 12 महीने तक सब स्टैंडर्ड की कैटेगरी में रहते हो एंड 12 मंथ्स के बाद आप आ जाते हो डाउटफुल में। तो जो डाउटफुल एक साल तक है वो डी वन, जो डाउटफुल एक साल से 3 साल तक है वो डी टू, एंड जो डाउटफुल 3 साल से ज्यादा है वो डी थ्री, ठीक है सर। एंड लास्ट में आ गया लॉस एसेट, जिससे आपने उम्मीद ही छोड़ दी। अब इनकी प्रोविजनिंग भी डिस्कस करते हैं, क्योंकि इसका जो, इसका जो क्वेश्चन है वो मैं आज आपको होमवर्क में वैसे भी देने वाला हूं। तो सर इसमें प्रोविजनिंग में हमको क्या ध्यान रखना है? मैंने कहा बड़ा सिंपल है, सबसे पहले स्टैंडर्ड एसेट की जो प्रोविजनिंग है वो इन्होंने यहां नहीं दे रखी, तो अपन भी बात नहीं कर रहे हैं, तो सब स्टैंडर्ड की बात करते हैं। सब स्टैंडर्ड की जो प्रोविजनिंग है वो है पंद्रह परसेंट, ठीक है सर, ये ध्यान रखना पड़ेगा। इसके बाद आता है हमारे पास डाउटफुल, इसमें आता है D one, D two, D three, और इधर का जो ब्रैकेट है उसमें खोल दो सिक्योर्ड और अनसिक्योर्ड। अनसिक्योर्ड में आंखें बंद करके सब में लिख दो सौ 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 सौ, और जो सिक्योर्ड है सर उसमें क्या आएगा, मैंने कहा उसमें आता था पच्चीस चालीस सौ, उसमें क्या आएगा पच्चीस चालीस सौ, तो ऊपर पंद्रह परसेंट था, उसके बाद पच्चीस पे आओ, पच्चीस के बाद चालीस, चालीस के बाद सौ। क्लियर है? क्लियर है सर। एंड लॉस एसेट पे hundred percent, done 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 done. फिर हमने एक पॉइंट डिस्कस किया अबाउट द एनपीएस। एनपीएस में क्या होता है, which are overdue for more than ninety days. अब एनपीए की जो बना क्लासिफिकेशन है वो डिपेंड करती है कौन सा लोन है। सो ऑब्वियसली बात है, it can be long term loan और it can be short term loan. तो लॉन्ग टर्म लोन में if the instalment is overdue for more than ninety days then it is a NPA. और अगर शॉर्ट टर्म लोन की बात करूं तो ये कहता है बिल डिस्काउंटिंग को अलग से लेते हैं, it is overdue for more than ninety days. And short term loan में स्पेशल वर्ड क्या था मैं भूल गया, dash dash dash, it was a three letter magical word, आप ऐसा कह सकते हो। What were those three magical letters, फटाफट बताना चैट बॉक्स में क्या थे वो three magical letter. Come on come on come on, out of order. Out of order मतलब सर देखो सिंपल सी बात है, आउट ऑफ ऑर्डर मतलब now it is not in order. Order मतलब प्रॉपर है, बट आउट ऑफ ऑर्डर मतलब अब हम अब ये बेकार हो गया। आउट ऑफ ऑर्डर मतलब ये बेकार हो गया, अब ये एनपीए बन गया। तो if something is out of order you will classify it as NPA in case of short term credit facilities. इसके तीन पॉइंट क्या थे, या तो इसकी outstanding limit, outstanding amount limit से ज्यादा है, लिमिट यानी सैंक्शन लिमिट या ड्रॉइंग पावर, या फिर लिमिट के अंदर तो है but there are no credits, no payments by the borrower for ninety days. मैंने मोर देन नहीं बोला, मुझे याद था। उसके बाद सर और लगा के तीसरा पॉइंट क्या था, मैंने कहा क्रेडिट्स तो हैं, हैं बट काफी नहीं है, हैं बट काफी नहीं है। तो मैंने कहा ये है, है करके याद रखना, क्रेडिट्स तो है, credits are there but these are not enough to meet the debits made by the bank. So for example अगर बैंक ने डेबिट कर रखा था पांच लाख का इंटरेस्ट, बैंक ने डेबिट कर रखा था पांच लाख का इंटरेस्ट, बट तुमने कितना दिया, तुमने बोरोवर ने दिया दो लाख, तो अब है बट काफी नहीं है। क्लियर है? क्लियर है सर। तो zero credit, less credit, done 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 done. और इसके बाद तो हमने कुछ पढ़ाई नहीं की, तुम पढ़ने ही पढ़ाने ही नहीं देते हो क्लास में, ठीक है। मतलब मुझे कितनी सारी चीजें करानी थी, तुमने कुछ कराने नहीं दिया आज मेरे को। अब सर इसके बाद क्या था, एनपीए की क्लासिफिकेशन। तो हमने एक बंदा उठाया था जिसका नाम था रेंचो। रेंचो बड़ा ही अमीर है, रेंचो के पास ढेर सारी बड़ी बिल्डिंग है साउथ दिल्ली में, बट रेंचो क्या है ना, अमीर है, और उसने एक गरीब बैंक को लूटा जैसा नॉर्मली अमीर लोग गरीबों के साथ करते हैं। तो सारे बच्चे मुझे एक बात बताओ, इसका amount is overdue for four twenty days, इसके बाद भी आप इसको एनपीए क्लासिफाई करोगे? मैं बोल रहा हूं बहुत अमीर आदमी है, बहुत हाई नेटवर्थ है, इसने बहुत बड़ा एसेट दे रखा है, बोलो फर्क नहीं पड़ता, हमको ढेले का फर्क नहीं पड़ता। सिंपल सी बात है, अगर बंदे का पैसा ओवरड्यू है फॉर मोर देन 90 डेज यानी रिकवरी नहीं है, तो हम इसको एनपीए क्लासिफाई करेंगे ही करेंगे।
क्लियर है? क्लियर है सर। इसी तरह हमने बात की थी, पता नहीं कौन था घोचू, ये जो घोचू है इसने क्या कर रखा है, गरीब बैंक से इसने भी लोन ले रखा है, सब गरीब बैंक को लूट रहे हैं। इसने गरीब बैंक से हाउसिंग लोन लिया है, कार लोन लिया है, कार लोन टाइम पे देता है, housing loan is overdue for 120 days. तो एक बात बताओ, कौन सा एडवांस एनपीए क्लासीफाई होगा? Housing, car, both, none of the above. Sir simple सी बात है, अगर बंदा घोचू है तो सारे के सारे अकाउंट एनपीए बनेंगे, अगर बंदा घोचू है तो सारे के अकाउंट एनपीए बनेंगे, मतलब कार लोन, हाउस लोन दोनों के दोनों एनपीए बनेंगे। यानी सिंपल सी बात है, all the facilities including the investments in securities should be treated as NPA. यानी आपने बस इतनी सी बात समझनी है, asset classification should be borrower wise not facility wise. और इन्होंने वही एग्जांपल घोचू वाला यहां पे भी दे रखा है। Got it? Got it sir. सबसे पहले सर हमने आज जो टॉपिक पढ़ा वो क्या था, accounts regularise near the balance sheet date. इसमें क्या हुआ था sir, there was a Vijay Mallya, there was a bank, there was a Vijay Mallya, there was a bank, दोनों ने मिलकर बजाई हमारी बेंच। सर ऐसा क्या किया इन्होंने, ऐसा क्या किया इन्होंने जो आपको इस अकाउंट के साथ दिक्कत थी? मैंने कहा कुछ नहीं था। बेसिकली इन्होंने क्या किया, बैलेंस शीट डेट से जस्ट पहले इसने रीपेमेंट कर दी और बैलेंस शीट डेट के जस्ट बाद बैंक ने इसको वापस वो पैसा दे दिया। तो मैंने कहा जब भी आपको इस तरह की हरकत दिखेगी तो सर क्या ये स्ट्रॉन्ग अकाउंट है, क्या ये स्ट्रॉन्ग अकाउंट है या ये वीक अकाउंट है? Sir this is a weak account. और वीक चीजों के लिए मार्केट में क्या लिखा होता है, हैंडल विद केयर। तो मैंने कहा तुमको बेसिक सी बात ध्यान रखनी थी सर, सबसे पहले क्या, जहां पे भी आपको ऐसा दिखे बैलेंस शीट डेट से पहले कुछ सॉलिटरी, सॉलिटेयर होता है ना, सॉलिटेयर, हाँ प्रीशियस चीज होती है तो उसको हैंडल विद केयर बोला जाता है। कोई सॉलिटरी या कोई फ्यू क्रेडिट्स हुए just before the balance sheet date, तो बाबा handle with care. Handle with care का क्या मतलब है, क्योंकि ये वीक चीज है, टूट सकती है, तो these are inherently weak account and हम इनको डीम्ड एनपीए मान लेते हैं। मैंने कहा वेरी गुड। अब ये डीम्ड एनपीए है तो हमको पता कैसे चलेगा डीम्ड एनपीए है? तो मैंने कहा इसके लिए आपको सैंपल ट्रांजैक्शन देखनी पड़ेगी। Sample transaction just before the end of financial year and just after the end of financial year, before and after the closure of financial year, ताकि आपको नॉलेज पता चल सके सर किसके बारे में, कि इन ट्रांजैक्शंस के पीछे ऑब्जेक्टिव क्या है। क्या पता इन लोगों ने मिलकर कोई अरेंजमेंट कर रखा हो, क्या पता ये ट्रांजैक्शन रिवर्स हो रही है क्योंकि इनके बीच में एक अरेंजमेंट है to prevent the borrowers account from slipping into NPA category. तो तीन पॉइंट्स बस आपने ध्यान रखने से, सबसे पहले क्या, हैंडल विद केयर। दूसरा पॉइंट आपको ध्यान रखना है, it is a inherently weak account, तो अपन इसको डीम्ड एनपीए बोल देते हैं। तीसरा, एज अ ऑडिटर आपने क्या करना है, check the few transaction before and after the end of financial year, ताकि आपको ऐसा पता चल सके, इंफॉर्मेशन पता चल सके क्या इनके बीच में कोई अरेंजमेंट है which will prevent the borrower from slipping into NPA category. क्या ये बेसिक बात समझ आती है? हाँ सर। फिर हमने बात करी थी गवर्नमेंट गारंटीड एडवांसेस की। सर गवर्नमेंट गारंटीड एडवांस में क्या होता है, मैंने कहा ये इकलौता ऐसा एडवांस है जिसमें सेंट्रल गवर्नमेंट ने गारंटी दी है, अमाउंट ओवरड्यू है फॉर मोर देन 90 डेज, फिर भी आप इसको एनपीए क्लासिफाई नहीं करोगे। यानी ये कहता है कि even if the amount is overdue for more than 90 days, ठीक है, बट अगर सेंट्रल गवर्नमेंट ने गारंटी दे रखी है, एंड आपने ना तो वो गारंटी एक्सरसाइज करी है, इन्वोक करी है, ना उन्होंने रेप्यूडिएट करी है, मतलब उन्होंने भी मना नहीं किया, then it will be classified as a standard asset only. अब कई बच्चे बोलेंगे सर आपने इसको स्टैंडर्ड तो मान लिया, क्या इसकी इनकम रिकॉग्निशन भी स्टैंडर्ड के हिसाब से होगी? मैंने कहा नहीं, इनकम रिकॉग्निशन तो वैसे ही करनी है जैसे एक एनपीए की करते हो। ठीक है सर। सर अगर ये सेंट्रल गवर्नमेंट की जगह स्टेट गवर्नमेंट हो, दिल्ली गवर्नमेंट, तो क्या कोई एक्सेप्शन है? मैंने कहा कोई एक्सेप्शन नहीं है। दिल्ली गवर्नमेंट हो तो भी कोई एक्सेप्शन नहीं है, प्रोविजनिंग और इनकम रिकॉग्निशन वैसी होगी जैसे एक एनपीए की होती है। ठीक है सर। फिर हमने बात की थी एडवांसेस अंडर अ कंसोर्टियम। ये कौन सा वाला टॉपिक था? मैं हूँ जियान, मैं हूँ बड़ा ताकतवर। सर इसमें क्या हुआ था, तीन लोग थे, जियान, नोबिता, नोबिता और सुनियो। इन तीनों ने मिलकर लोन दिया था किसको? शिजुका को। अब शिजुका को चाहिए था दस हजार, जियान के पास था आठ हजार, नोबिता के पास दस, नोबिता के पास हजार और सुनियो के पास हजार। तो 80% शेयर किसके पास था? जियान बैंक के पास। तो आप इस केस में बोलते हो जब भी दो या उससे ज्यादा बैंक्स मिलके लोन देते किसी को तो उसको बोलते हैं कॉन्सर्टियम, क्योंकि जियान कॉन्सर्ट में गाता है। वेरी गुड सर। इसके बाद सर अगला पॉइंट क्या था, जिस बैंक का हायर शेयर है, यानी जियान बैंक का 80% शेयर था, उसको अपन क्या बोलते हैं? लीडर। अब ये तीनों मिलके क्या करेंगे, तीनों मिलके अप्रेजल करेंगे। तीन, तीन चीजें क्या थी? अप्रेजल, कंट्रोल और मॉनिटर। ठीक है, ये तीनों मिलके आपको मॉनिटर करेंगे, ऐसे याद करना, ये तीनों मिलके आपको मॉनिटर करेंगे। सर आपको मॉनिटर करेंगे मतलब अप्रेजल करेंगे, कंट्रोल करेंगे, मॉनिटर करेंगे। अब सर एक बात बताओ, जो एनपीए की क्लासिफिकेशन है वो तो इनकी अपनी रिकवरी के बेसिस पे होगी, जितना जितना पैसा जिस जिसको रिकवर होगा जिस टाइम पे, उस बेसिस पे एनपीए की क्लासिफिकेशन करेगी। अब इसमें जियान ने बदमाशी क्या की थी सर? जियान ने ये बदमाशी करी कि जब उसको रेमिटेंसेस मिली, मतलब शिजुका ने जियान को पूरा का पूरा पैसा एक साथ दे दिया, तो उसने अपना पैसा अपने पास रख लिया और उसने सुनियो और नोबिता को उसका शेयर दिया ही नहीं। उसने कहीं ना कहीं सुनियो और नोबिता को उसका शेयर दिया ही नहीं। Remittances were pooled with one bank and that bank did not part away with the share of other banks. उसने बाकी बैंक्स को उनका शेयर दिया ही नहीं। तो सारे बच्चे एक बात बताओ, जो बाकी बैंक्स हैं जिनको अपना शेयर नहीं मिला, क्या उनके लिए ये चीज सर्विस्ड है या not serviced? Sir it will be treated as not serviced, क्योंकि आपको अपना शेयर ऑफ इंटरेस्ट नहीं मिला, it will be treated as non serviced for other member banks, hence it will be treated as NPA. Sir अब तो नोबिता और सुनियो को तो बहुत गुस्सा आ गया होगा, जो मेंबर बैंक्स हैं इनको तो बहुत गुस्सा आ गया होगा, गुस्से से गर्म हो गए होंगे। तो मैंने कहा इनको क्या करना चाहिए? Sir other member bank should go to AC. AC का क्या मतलब था? ए का मतलब था अरेंजमेंट, इनको कहीं ना कहीं अरेंजमेंट करना चाहिए to get their share of recovery. Got it sir. या फिर इनको सी से कंसेंट ले लेना चाहिए सर, एक्सप्रेस कंसेंट ले लेना चाहिए, यानी जियान से लिखित में ले लेना चाहिए कि जब भी इनका शेयर उसके पास आएगा जब भी इन बैंक्स का शेयर उसके पास आएगा तो ये उसको उसका शेयर दे देंगे, यानी express consent from the lead bank to transfer their share of recovery properly. Are these points clear और नॉट? यस सर। सबसे पहले मीनिंग बताओ, मीनिंग का क्या मतलब है? जब दो या उससे ज्यादा बैंक्स मिलकर लोन देते हैं तो उसको कहते हैं लोन अंडर अ कंसोर्टियम। दूसरा पॉइंट क्या था? मैंने कहा दूसरा पॉइंट था लीडर बता देना जिसका मैक्सिमम शेयर है। तीसरा पॉइंट था ये जॉइंटली आपको मॉनिटर करेंगे, जॉइंटली आपको मॉनिटर करेंगे मतलब joint appraisal, control and monitoring of the funds. फिर अगला पॉइंट क्या था? मैंने कहा जिस जिस बैंक की जो रिकवरी हो रही होगी उसके हिसाब से एनपीए की क्लासिफिकेशन होगी। पांचवें पॉइंट में थी जियान की बदमाशी, उस बदमाशी पे जब गुस्सा आया तो ये लोग एसी में गए, यानी इन्होंने अरेंजमेंट किया और एक्सप्रेस कंसेंट ले लिया। क्लियर है? क्लियर है सर। थोड़ा सा टेक्निकल टॉपिक है, मजे मजे करोगे तो हो जाता है, ठीक है सर। फिर आता है सर ड्रॉइंग पावर की एलोकेशन। ऐसे केस में ड्रॉइंग पावर की एलोकेशन कैसे होती है? मैंने कहा सिंपल सी बात है, जो लीड बैंकर है वही दोनों के बीच में ड्रॉइंग पावर एलोकेट करता है। तो लीड बैंकर क्या होता है, वो ड्रॉइंग पावर कैलकुलेट करेगा और दोनों के बीच में एलोकेट कर देगा। कई बार, कई बार नहीं, सिर्फ स्पेशल सर्कमस्टेंसेस में, सिर्फ स्पेशल सर्कमस्टेंसेस में हो सकता है जो लीड बैंक है ना वो इन दोनों में से किसी एक बैंक को हायर शेयर दे दे, वो ड्रॉइंग पावर का हायर शेयर दे दे बोरोवर के कहने में, बट ऐसा रोज रोज नहीं होता, बहुत अटपटी बात है, एक्सेप्शनल सर्कमस्टेंस में ऐसा हो सकता है, ठीक है सर। अब सर ये अगला पॉइंट क्या कहता है? मैंने कहा अगला पॉइंट आपकी बात करता था erosion in the value of security. किसकी बात करता था? Erosion in the value of security. तो सबसे पहले इरोजन का क्या मतलब है? सिक्योरिटी की वैल्यू गिर गई। वैल्यू कौन सी लेंगे? बुक वैल्यू, फेस वैल्यू या market value, realisable value? Sir realisable value. अब ये वैल्यू कितनी गिर गई? 50% और 10%, यानी it is less than 50% of the value जो आपने पिछली बार असेस की थी या आरबीआई की इंस्पेक्शन टीम असेस करके गई थी। अगर ये 50% से भी ज्यादा गिर, मतलब it now it is less than 50% of the last assessed value. Now if it is less than 50% of the last assessed value, सीधा आप इसको डाउटफुल की कैटेगरी में डाल दो। अगर ऐसा कोई एडवांस है जिसके अगेंस्ट जो सिक्योरिटी थी उसकी वैल्यू इतनी गिर गई है that it is less than 50% of the last assessed value, सीधा आप इसको डाउटफुल की कैटेगरी में डाल दो। सर ये ओवरड्यू वाला कॉन्सेप्ट नहीं देखेंगे कितने दिन से ओवरड्यू, नहीं, मैंने कहा वो बाहर में गया, उस कॉन्सेप्ट की अपन बात ही नहीं करेंगे, सीधा सिक्योरिटी की वैल्यू के बेसिस पे क्लासिफिकेशन कर देंगे, ठीक है सर। बट अगर अब इस सिक्योरिटी की value is less than 10%, sir less than 10% किसका? Less than 10% of the amount outstanding in the advance, यानी वो जो बोरोवर का अकाउंट है उसमें जो आउटस्टैंडिंग बैलेंस है उसके 10% से भी कम हो गई है इसकी वैल्यू। सर ये तो लॉस ही हो जाएगा। मैंने कहा हाँ ये तो बहुत ही खराब हो गया, इसको अपन लॉस, लॉस एसेट बोल देंगे। Got it? Got it sir. अब सर अगला टॉपिक आता है एडवांसेस टू स्टाफ। ये एडवांसेस टू स्टाफ में हमको क्या बात ध्यान रखनी थी? मैंने कहा एडवांसेस टू स्टाफ में तुमको ध्यान रखना है एज अ बैंक मैं जो स्टाफ को एडवांस दे रहा हूं वो किस कैपेसिटी में दे रहा हूं।
क्या मैं उनको एक नॉर्मल एडवांस दे रहा हूं जैसे मैं बाकी अपने कस्टमर को देता हूं? अगर हाँ, it is the capacity as a banker, तो आप इसको एडवांसेस की कैटेगरी में ही डालोगे। बट अगर आपने मान लो उनके लिए थोड़ी सी इंटरेस्ट की परसेंटेजेस कम कर दी कि भाई तुम मेरे स्टाफ हो तो मैं तुमसे ज्यादा परसेंटेज चार्ज नहीं करूंगा लोन के लिए, और तुमने उनको थोड़ा पीरियड ज्यादा दिया लौटाने के लिए, यानी तुम उस पर थोड़ा सा एज अ एम्प्लॉयर की तरह दे रहे हो। अगर एज अ एम्प्लॉयर दे रहे हो तो तुम्हारे एडवांसेस में तो नहीं आएगा, तो किसमें आएगा? एसेट में आएगा, अदर एसेट्स में आएगा। तो अदर एसेट्स में एक अदर्स करके कैटेगरी उसमें डाल देना। फिर इसमें हमने एक बहुत फालतू बात करी थी सर, फालतू बात क्या थी? अगर बैंक ने कोई हाउसिंग लोन दिया है या अदर लोन दिया है, हाउसिंग या अदर लोन दिया है जिसमें पहले प्रिंसिपल रीपे होगा फिर इंटरेस्ट रीपे होगा, सो फर्स्ट क्वार्टर से क्या आप इंटरेस्ट को ड्यू ओवर ड्यू मानोगे? मैंने कहा नहीं। ये कहता है if the interest is paid by the staff after the recovery of principal, interest is not considered overdue from the first quarter. तो ये अजीब सी बात अपने को बस ध्यान रखनी थी। एंड फिर आती है नॉर्मल सी बात। सर क्या नॉर्मल सी बात है? It will be classified as NPA when the instalment is overdue for more than 90 days. तो बेसिक सी बात है जो तुमको ध्यान में रख के चलनी है। देन हमने डिस्कस किया था प्यारा सा कॉन्सेप्ट एग्रीकल्चर एडवांसेस वाला। सर इसमें क्या था? मैंने कहा दो तरह की क्रॉप्स होती है, long duration, short duration. Long duration crops को बनने में कितना टाइम लगता है सर? उनकी हार्वेस्टिंग में it goes more than one year, कहीं ना कहीं उनका जो क्रॉप सीजन है that is more than one year. Short duration crops का क्रॉप सीजन क्या था sir? It was up to one year. ठीक है सर, हम ये क्रॉप सीजन की बात कर क्यों रहे हैं? ताकि आप इनका एनपीए डिसाइड कर सको। सो एनपीए के लिए if the instalment is overdue for more than one crop season तो एनपीए बन जाएगा। और अगर मैं शॉर्ट ड्यूरेशन की बात करूं तो सर इसका एक उसके दो के बराबर है, इसका एक इसके दो के बराबर है, क्योंकि ये बड़ा क्रॉप सीजन है तो आप ऐसा कह सकते हो इसका एक इसके दो के बराबर है, यानी instalment is overdue for more than two crop season. Clear है? क्लियर है सर। अब ये क्रॉप सीजन बताता कौन था? संजय लीला भंसाली कमेटी, यानी एसएलबी कमेटी, यानी स्टेट लेवल बैंकर कमेटी। जो आपका स्टेट लेवल बैंकर कमेटी है ये बताती है सर क्रॉप सीजन किसका क्या कैसे रहेगा। क्लियर है बॉस? क्लियर है सर। तो ये बातें अपन ने ब्रेक से पहले तक की थी। अब सर फिर ब्रेक के बाद हमने क्या किया, हमने ड्राइंग पावर की पूरी कैलकुलेशन समझी कि ड्राइंग पावर की कैलकुलेशन बड़ी सिंपल है। जो ड्राइंग पावर है किस लिए मिल रही है? वर्किंग कैपिटल के लिए। अब वर्किंग कैपिटल में क्या आता है? स्टॉक्स आते हैं, डेटर्स आते हैं। कम ऑन, स्टॉक्स आते हैं, डेटर्स आते हैं, और लाइबिलिटी साइड में आपने क्रेडिटर्स माइनस करने हैं। तो मैंने कहा सबसे पहले स्टॉक्स उठा लो कि तुमको स्टॉक्स खरीदने के लिए सामने वाले से लोन चाहिए, तो स्टॉक्स की कितनी वैल्यू लेंगे? वही मार्केट वैल्यू, रियलाइजेबल वैल्यू ले ली। अब इसमें से कुछ पैसा तो तुमको देना ही नहीं पड़ता क्योंकि क्रेडिटर तुमको क्रेडिट देता है तो उसको लेस कर दो, प्लस बैंक कुछ मार्जिन रखेगा तो मार्जिन लेस कर दिया तो स्टॉक्स की वैल्यू आ गई जो ड्रॉइंग पावर के लिए जरूरी है। ऐसी डेटर्स हैं। अब डेटर्स में से बैंक कहता है मैं खराब डेटर के लिए लोन नहीं दूंगा, इनएलिजिबल डेटर के लिए लोन नहीं दूंगा, तो वो माइनस कर दिए। फिर इसमें से मार्जिन माइनस किया तो ड्रॉइंग पावर निकल के आ गई। अच्छा, क्या ड्रॉइंग पावर जो तुम फाइनल आंसर आईसीएआई को निकाल के दोगे, क्या ये सैंक्शन लिमिट से ज्यादा हो सकता है? मैंने कहा नहीं, it will be restricted to the sanction limit. ये कहीं ना कहीं सैंक्शन लिमिट तक रिस्ट्रिक्टेड रहेगा। क्लियर है? क्लियर है सर। बस इसके बाद तो कुछ भी नहीं है, इसके बाद तो कुछ भी नहीं है। मीनिंग बता दो, मीनिंग सिंपल सी बात है, drawing power is for working capital purpose. ये कैश क्रेडिट फैसिलिटी है, ये वो अमाउंट है जो आप विड्रॉ कर सकते हो वर्किंग कैपिटल के लिए।
तो सर इसमें और सैंक्शन लिमिट में फर्क क्या है? Sanction limit is the overall limit. आप ऐसा कह सकते हो तो टोटल एक्सपोजर है। जबकि ड्रॉइंग पावर आपने कैसे कैलकुलेट करी? Primary security less margin. Primary security less margin. Primary security का क्या मतलब है? स्टॉक्स और डेटर्स। ठीक है सर। अब कंसीडरेशंस क्या रखनी है, यहां से अपना थोड़ा ध्यान रखने वाली चीजें आ गई। क्या चीजें कंसीडर करके चलनी है एक बैंक को? यू बोलो सारे बच्चे, कंसीडरेशन क्या रखनी है? You. Sir क्या कंसीडर करना है? मैंने कहा तुमको बस ये ध्यान रखना है, जो भी एक्सपोजर है ना अकाउंट्स का, जो भी आपका अकाउंट है एडवांस वाला, that should, अगर, अगर वो ज्यादा है, अगर वो ज्यादा है किससे, सैंक्शन लिमिट या ड्रॉइंग पावर से, तो हेड ऑफिस को बता देना। ठीक है सर। या फिर आई का क्या मतलब था? इरेगुलर अकाउंट है, इरेगुलर अकाउंट है तो भी हेड ऑफिस को बता देना। एंड you का क्या मतलब था सर? You का मतलब है it is against unapproved security. अगर ये अनअप्रूव्ड सिक्योरिटीज के केस है तो भी आपको हेड ऑफिस को बताना है। यानी एज अ बैंक जब भी तुमको कुछ यू दिखे तो हेड ऑफिस को बता देना। ठीक है, exposure is more than the limit, irregular account और अगेंस्ट अनअप्रूव्ड सिक्योरिटीज। क्लियर है? क्लियर है सर। फिर आती है बैंक की ड्यूटी। बैंक का कर्तव्य क्या है कि जब भी वो एडवांस दे उसके अगेंस्ट प्रॉपर सिक्योरिटी ले। तो ड्रॉइंग पावर के केस में सिक्योरिटी क्या है? Current assets. Very good. Current assets में भी तुम क्या ध्यान रख सकते हो, डेटर्स का या स्टॉक का? स्टॉक का। तो हम प्रॉपर स्टॉक स्टेटमेंट लेंगे, पुराने या नए? नए सर। कितने, कितने पुराने चल जाएंगे सर? बैंक को 90 डेज से डर लगता है, तो 90 डेज को जैसे मंथ्स में कन्वर्ट करो तो 3 मंथ्स आ जाता है, तो 3 महीने से पुराने नहीं चलेंगे। But if the stock statement is more than 3 months old तो हम उस अकाउंट को इरेगुलर मान लेंगे। क्लियर है? क्लियर है सर। अब आते हैं ऑडिटर के कंसर्न। हमको तो सारे स्टेटमेंट चाहिए, ऑडिटर लालची आदमी है, उसको सारे स्टेटमेंट चाहिए, monthly, quarterly, annual. Monthly statement किसका? मंथली स्टॉक स्टेटमेंट उस महीने का जिस महीने में स्टॉक audit हुआ है। क्वार्टरली स्टेटमेंट्स क्या चाहिए? क्वार्टरली स्टेटमेंट्स और बाकी इंफॉर्मेशन जो बोरोवर फाइल करता है बैंक के साथ। एंड लास्ट में आता है सर एनुअल ऑडिटेड रिपोर्ट। हमको वो एनुअल ऑडिटेड रिपोर्ट चाहिए। ऑडिटेड एनुअल रिपोर्ट बोल दो, एनुअल ऑडिटेड रिपोर्ट बोल दो, चल जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। क्लियर है? क्लियर है सर। फिर आते हैं कंप्यूटेशन और ड्राइंग पावर। इसमें कुछ नहीं, बस इतना ध्यान रखना, जो ड्राइंग पावर कैलकुलेट होगी वो क्रेडिट पॉलिसी के हिसाब से होगी, यानी एक्सटेंड गाइडलाइंस जो बोर्ड बनाएगा और ऑडिटर अप्रूव करेगा। हमारा स्पेशल फोकस किस पर रहेगा? क्रेडिटर्स पे, क्योंकि क्रेडिटर्स लेस होते हैं। फिर हमने बात की स्टॉक audit की। इसमें बस दो बातें ध्यान रखनी थी, क्या किसका स्टॉक audit कराना जरूरी है और स्टॉक audit में हमें एज ऑडिटर क्या देखना है। स्टॉक audit वो कराएगा जिसका funded exposure is more than dash crore, 5 crore, वही कारो 2020 वाली लिमिट है। दूसरी चीज, जहां हमें लगता है सिचुएशन की रिक्वायरमेंट है तब भी कराएंगे, यानी the situation warrants the same, situation की रिक्वायरमेंट है। तीसरा क्या था पॉइंट, कंसोर्टियम वाला, यानी अगर आपकी जो ब्रांच है वो लीड बैंक नहीं है, आपकी जो ब्रांच है वो लीड बैंक नहीं है, तो आप लीड बैंकर से रिक्वेस्ट करोगे कि अपनी स्टॉक audit रिपोर्ट हमको भेज दें। एंड लास्ट पॉइंट क्या था, स्टॉक audit रिपोर्ट में आप देखोगे क्या, मैंने कहा उसको डिटेल में देखना, डिटेल में देखना कि क्या कोई स्पेशल कमेंट्स हैं या ड्रॉइंग पावर कैलकुलेशन पे किसी ने कुछ बोला है, और सिक्योरिटी की वैल्यू, ये बेसिक बातें आपको देख के चलनी है। जियान वाला पॉइंट अपना बीच में स्पेशल आ जाता है। फिर हमने जो टॉपिक डिस्कस किया था, दो छोटी छोटी प्यारी प्यारी बातें बनी थी। सर क्या अगर मैं एडवांस की चेकिंग कर रहा हूं तो मुझे किस चीज को लेकर एडवांस चाहिए? Auditor is primarily concerned about obtaining the advance about following. किस चीज को लेकर एडवांस, किस चीज को लेकर एविडेंस चाहिए? असर्शंस को लेके। हमको एविडेंस चाहिए असर्शंस को लेके, यानी एग्जिस्टेंस। क्या वो अमाउंट ड्यू है on the balance sheet date, right? क्या वो बैंक को ड्यू है, यानी it is due to the bank. Completeness, कुछ अनरिकॉर्डेड नहीं है। वैल्यूएशन यानी प्रॉपर वैल्यूएशन होनी चाहिए। वैल्यूएशन के अंदर आप रिकवरेबिलिटी को इनकॉर्पोरेट करोगे। रिकवरेबिलिटी कैसे? प्रोविजन बना के। Provision as per the accounting standards, as per the RBI, as per the generally accepted accounting principles of India, यानी गैप। क्लियर है? पांच पॉइंट डन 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 डन। इसके बाद सर हमने क्या बोला था, how to get this evidence. जो एविडेंस तुमको चाहिए मिलेगा कैसे? तो मैंने कहा इसके हमने पेयर बना लिए थे। सबसे पहले तो ये चेक करो एडवांस है, यानी ये अमाउंट वैलिड है या नहीं है, तो इसको चेक किया लोन की डॉक्यूमेंटेशन से। अब अगर है तो क्या पैसा आएगा, क्या पैसा आएगा, यानी ये ऑपरेट ठीक से कर रहा है अकाउंट, ये पता चलेगा सिक्योरिटी से। एंड लास्ट में अगर पैसा नहीं आएगा तो उसको प्रॉपरली क्लासिफाई करना, प्रोविजन बनाना, एंड ये सब चेक करने के लिए कौन से प्रोसीजर लगते हैं, analytical procedure. So this was the game of how, wow. And इसके बाद हमने एक प्यारा सा टॉपिक डिस्कस किया था, three pointer topic, what are the substantive procedure. जितने भी लार्ज एडवांसेस हैं पूरा चेक करेंगे, जो छोटे एडवांसेस हैं सैंपल बेसिस पे देखेंगे, प्रॉब्लमेटिक अकाउंट्स को भी अच्छे से चेक करेंगे, एंड लास्ट पॉइंट था इंटरनल कंट्रोल्स को भी देख के चलेंगे। अब लार्ज का क्या मतलब होता है? रावण, रावण लार्ज था, सिंपल सी बात है। तो जो रावण है वो लार्ज एडवांस है, यानी उसके अंदर दस आना चाहिए, यानी something which is more than ten crore और ten percent of the total advances whichever is less. Something which is more than ten crore और ten percent of the total advances whichever is less, अगर इससे ज्यादा तो फिर उसको लार्ज एडवांस की कैटेगरी में डाल देंगे। आज हमने क्या पढ़ा सर? आज हमने पढ़ी income, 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 income. Sir bank audit के केस में इनकम को लेकर ऑडिटर का क्या कंसर्न है? बस सिंपल सी बात है, जो इनकम है वो पीएनएल आइटम है, यानी it is a class of transaction, तो अपन सारी असर्शन चेक करेंगे। अकरेंस मतलब जो भी इनकम रिकॉर्ड हुई है पीएनएल में that pertain to the bank, ठीक है सर। उसके बाद आपने देखने हैं सी फॉर कंप्लीटनेस, यानी there is no unrecorded income, हमसे कोई इनकम छूटी नहीं है। फिर आपने देखना है ए फॉर एक्यूरेसी, यानी जो भी इनकम रिकॉर्ड हुई है that is accurately recorded at the appropriate amount. फिर हमने बात की थी कट ऑफ, यानी it is recorded in a relevant period.
सिंपल सी बात थी, लॉजिकली कवर कर लिया। अब सर अगला पॉइंट जो है वो क्या है, आरबीआई के डायरेक्शन। आरबीआई के डायरेक्शन कहते हैं कि दो तरह की इनकम होती है सर, क्या? एक मटेरियल, एक इमटीरियल। कम ऑन, एक मटेरियल एक इमटीरियल। सर मटेरियल इनकम कौन सी है? जो वन परसेंट से ज्यादा है। कोई भी इनकम का आइटम जो वन परसेंट से ज्यादा है, सर वन परसेंट किसका? अगर तो आप अपनी इनकम ग्रॉस बेसिस पे लेते हो, ग्रॉस बेसिस का मतलब है आप उसमें से कॉस्ट माइनस नहीं करते, आप ग्रॉस बेसिस पे टोटल इनकम लेते हो, तो आप अगर one percent of the total income से ज्यादा की इनकम है तो आप उसको मटेरियल मान लो। या आप अपनी इनकम को नेट बेसिस पे लेते हो, सर नेट बेसिस का क्या मतलब है, it is considered net of cost, तो आप इस केस में one percent of profit before tax निकालोगे। अगर इससे ज्यादा इनकम है तो उसको अपन मटेरियल इनकम मानेंगे। अब मटेरियल इनकम का मतलब है आप उसको अक्रूअल बेसिस पे रिकॉर्ड करो एज पर एएस नाइन। बट अगर कोई ऐसी इनकम है जिसको आप मटेरियल नहीं मानते तो आप उसको रियलाइजेशन बेसिस पे रिकॉर्ड कर सकते हो और ऑडिटर इस केस में रिपोर्ट को क्वालिफाई नहीं करेगा। ठीक है सर। फिर हमने एक टॉपिक पढ़ा revenue certainty. Sir revenue certainty क्या है? ये वही टॉपिक है जो आपने पहले एएस नाइन में पढ़ रखा है कि इनकम को तभी रिकॉग्नाइज करो when it is reasonably certain कि आप इनकम रिसीव करोगे। बट क्या एनपीए के केस में it is reasonably certain? The answer is no. Bank should recognize the income on accrual basis when it is earned, but essential condition क्या है? It should not be unreasonable to expect the ultimate collection. And modern day banking में क्या होता है? कोर बैंकिंग सिस्टम में इंटरेस्ट इनकम रिकॉग्नाइज होती है। बट अगर यहां पे अनसर्टेनिटी है यानी एनपीए का केस है तो आप इसको रियलाइजेशन बेसिस पे रिकॉर्ड करके चलोगे। अब सर एक बात बताओ, मैंने कहा क्या क्या जानना है तुमको? सर आपने कहा था कि अब से तो हम रियलाइजेशन बेस पे करेंगे, अब से तो हम रियलाइजेशन बेस पे करेंगे, बट पुरानी इनकम का क्या? मैंने कहा पुरानी इनकम का क्या मतलब? आज जब ये एनपीए बना, आज जब ये एनपीए बना तो यहां से तो रियलाइजेशन बेस पे करेंगे, बट कल जब ये एनपीए नहीं था तो हमने कुछ इनकम अक्रू कर रखी है, उसका क्या करें? मैंने कहा वो अक्रूड इनकम तुम्हारे एक एसेट है, तो जो एसेट है उसको रिवर्स मार दो, राइट ऑफ कर दो, या फिर आप उसका हंड्रेड परसेंट प्रोविजन क्रिएट कर सकते हो। यही बात अब यही चलती रहेगी इनकम वाले टॉपिक में। मैंने कहा ठीक है। अब सर एक बात बताओ, क्या ये चीज गवर्नमेंट गारंटीड एडवांस पे भी लगती है? उसमें भी इनकम रिकॉग्निशन वैसी होगी एनपीए वाली? मैंने कहा उसमें कोई एक्सेप्शन नहीं है। अब एक ये टॉपिक आता है एडवांसेस अगेंस्ट सिक्योरिटी। इसमें क्या था? इसमें वैसा ही प्रोविजन है जैसा हमने पहले पढ़ा था क्लासिफिकेशन के लिए, कि यानी अगर आपने कोई एडवांस दिया against the security, security like a term deposit, NSC, IVP, KVP, तो इसमें आपने बस देखना है एडिक्वेट मार्जिन है क्या। अगर एडिक्वेट मार्जिन है तो ना तो इसको एनपीए बनाना, प्लस इसकी जो इनकम रिकॉग्निशन है वो अक्रूअल बेसिस पे हो सकती है, यानी आप इसको ड्यू डेट पे अकाउंट कर सकते हो। क्या ये बेसिक बात समझ आती है? हाँ सर। फिर हमने एक टॉपिक डिस्कस किया बिल्स परचेज्ड।
सर बिल्स परचेज में क्या था? मैंने कहा कुछ नहीं। कई बार ऐसा हो सकता है कि जो बिल आप परचेज करते हो, जो बिल एज अ बैंक आप डिस्काउंट करते हो, वो आपने near to the balance sheet date किया। अब इसकी जो डिस्काउंट इनकम है वो नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में भी जा रही है, तो आपको ना इसकी इनकम को अपोर्शन करना पड़ेगा। आपको इसकी जो इनकम आपको मिली है, मान लो बीस हजार रुपए मिले हैं, इसको आपको अपोर्शन करना पड़ेगा दो फाइनेंशियल ईयर में। मैंने कहा ठीक है। दूसरी चीज, जो इनकम दूसरे फाइनेंशियल ईयर में जा रही है और आपको आज ही मिल गई है, this advance income is your liability. तो बस आपने इतनी सी बात समझनी थी, whatever bills are purchased at the close of the year it should be apportioned between two years, जो भी आपने उसमें इनकम कमाई। अब जो इनकम नेक्स्ट ईयर को रिलेट करती है that is the other liability. अब कई बार ऐसा हो सकता है आप इसकी रीडिस्काउंटिंग करा लो, कई बार ऐसा हो सकता है आप इसकी रीडिस्काउंटिंग करा लो। तो एक बात बताओ, जब आपने पहले डिस्काउंटिंग की थी तो आपने इनकम कमाई थी बीस हजार रुपए। अब जब आप इसमें इसकी रीडिस्काउंटिंग कराई किसी और बैंक से तो आपने चार्जेस पे करे पंद्रह हजार रुपए। क्या मैं ये जो पंद्रह हजार रुपए के चार्जेस पे करे इसको बीस हजार की इनकम से नेट ऑफ कर दूं क्या? नहीं सर, नहीं सर, कस्टमर अलग पार्टी थी, जिस बैंक से रीडिस्काउंटिंग कराई वो अलग पार्टी है, तो आप इन दोनों को नेट ऑफ नहीं कर सकते, आप इन दोनों को कहीं ना कहीं नेट ऑफ नहीं कर सकते। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर, क्लियर है सर। अब सर अगला पॉइंट देखो क्या कहता है, bills for collection. Bills for collection की ब्यूटी क्या थी? तुमको सिर्फ पांचवा और छठा पॉइंट याद रखना है। बिल्स फॉर कलेक्शन की बेस्ट पार्ट क्या था? तुमको सिर्फ पांचवा और छठा पार्ट याद रखना है। सर पांचवा पार्ट क्या था कि जो आपका एक्सपोर्टर है, किधर गया किधर गया किधर गया, ये जो आपका एक्सपोर्टर है इसका अकाउंट तभी क्रेडिट होगा when the bill has been collected. जब बिल कलेक्ट हुआ तभी उसका अकाउंट क्रेडिट होना चाहिए, ठीक है सर। और इस ब्रांच को कमीशन तभी मिलेगी, इस ब्रांच को कमीशन तभी मिलेगी जब इसने बिल कलेक्ट कर लिया है। तो दो पॉइंट ध्यान रखना सर, क्या? You need to see the procedure for crediting the party. Party shall be credited when the bill has been collected by the bank और द एजेंट, एंड कमीशन तभी मिलेगी when the bill has been collected. Clear है? क्लियर है सर। अब बात करते हैं रीनेगोसिएशन की। रीनेगोसिएशन बड़ा ही अटपटा टॉपिक था सर। इसमें क्या था, आपका कोई लोन है वो रिस्ट्रक्चर हुआ है, ठीक है सर, या रीनेगोशिएट हुआ है, तो बैंक इसके लिए क्या करता है, फीस और कमीशन चार्ज करता है। तो जो फीस और कमीशन चार्ज कर रहा है वो अक्रू होगी ओवर द रीनेगोशिएटेड पीरियड, ठीक है सर। फिर एक बेसिक सी बात है, टेस्ट चेक करना है आपको क्या, इंटरेस्ट और फीस कमीशन। इंटरेस्ट और फीस कमीशन, ये फीस कमीशन तीन चीजों के ऊपर थी क्या, एक तो ऊपर वाले टॉपिक पे यानी बिल्स फॉर कलेक्शन, एंड दो टॉपिक थे non funded advances. Non funded advances कौन कौन से होते हैं, बैंक गारंटी और लेटर ऑफ क्रेडिट। तो ये आपने एक बस लप्पू सा टॉपिक है, इसको अलग से ध्यान में रख के चलना।
ठीक है। Then we discussed about reversal of income, my favourite topic, क्योंकि ये ऐसा टॉपिक है जिसमें सारे टॉपिक्स एक साथ आ जाते हैं। सबसे पहले बताओ कौन सी इनकम को रिवर्स करेंगे? सर सबसे पहले तो एनपीए वाली, फिर हम रॉन्गली क्रेडिटेड इनकम। सबसे पहले एनपीए वाली, फिर रॉन्गली क्रेडिटेड इनकम। और एनपीए में भी दो टाइप्स ऑफ इनकम क्या होती थी, इंटरेस्ट वाली और बाकी फीस और कमीशन। ओहो, एक तो इंटरेस्ट वाली और दूसरी बाकी फीस और कमीशन। तो सबसे पहले जो एनपीए के इंटरेस्ट हैं उसको रिवर्स करो या प्रोवाइड फॉर कर दो, ये गवर्नमेंट गारंटीड में भी होगा। फिर इसकी जो बाकी फीस कमीशन है उसको भी रिवर्स कर दो या प्रोवाइड फॉर कर दो। फिर जो रॉन्गली क्रेडिटेड इनकम है ड्यूरिंग द ईयर उसको रिवर्स कर दो, जो पुरानी वाली है उसको प्रोवाइड फॉर कर दो। क्लियर है सर? फिर अगले दो पॉइंट में हम क्या करते थे, इंक्वायरी करते थे। अगले दो पॉइंट्स में अपन क्या करते थे, इंक्वायरी करते थे। पहले इंक्वायरी किसकी, कि सर जो इनकम अकाउंट है that is a credit account, उसके अंदर जो लार्ज डेबिट्स हैं उसकी इंक्वायरी करेंगे, क्योंकि अगर क्रेडिट अकाउंट में डेबिट हो रहा है मतलब रिवर्सल हो रहा है। एंड अगला पॉइंट क्या था जो एक बच्चे ने डाउट भी पूछा था, सर क्या क्या बैंक को किसी बोरोअर से कोई मेल आई है, क्या बैंक को किसी बोरोअर से कोई कम्युनिकेशन आई है regarding the discrepancy of interest? मुझे बताओ बोरोअर मेल कब भेजेगा, बोरोअर कम्युनिकेशन कब करेगा? सर जब बैंक ने इंटरेस्ट ज्यादा चार्ज कर दिया बेचारे को, तो उस रिवर्सल के केस को भी आपने ध्यान में रखना है that whether any communication from the borrower for pointing out differences of the charge by the bank. Clear है? क्लियर है sir. Then we move to very easy easy point, leased asset. Sir leased asset में क्या होता है, दो पोर्शन होते हैं, एक ऑपरेटिंग पोर्शन होता है और एक इंटरेस्ट पोर्शन होता है। तो जो इंटरेस्ट पोर्शन है किसी ऐसी लीज का पोर्शन है जो एनपीए बन चुकी है, जो कहीं ना कहीं एनपीए बन चुकी है, तो उसको या तो रिवर्स करो या प्रोवाइड फॉर करो। ये टेक आउट फाइनेंस क्या था, जल्दी से बताना सारे बच्चे चैट बॉक्स में। टेक आउट फाइनेंस वाला तो मैं कॉन्सेप्ट ही भूल गया। टेक आउट फाइनेंस का कॉन्सेप्ट क्या था बताना जरा। What was the concept of take out finance? याद ही नहीं आ रहा क्या था मुझे, बस ये याद आ रहा है दो एरो बनाए थे, एक ऐसे ऐसे एक ऐसे ऐसे, क्या था इसमें? Very good Janya, Bhargav, Nivedita, Shivam. Long term finance, long term finance जिसमें दूसरा लोन जो मिलता है वो पहले को रिप्लेस कर देता है। मैंने का मतलब यानी सर ये लॉन्ग टर्म फाइनेंस है, इसमें जो फाइनेंस है वो एक बारी में नहीं मिलता, स्ट्रक्चर्ड वे में मिलता है, यानी आपको डेट वाइज मिलेगा या फिर आपको कैसे मिलेगा, या तो डेट वाइज मिलेगा या परसेंटेज ऑफ कंप्लीशन बेसिस पे मिलेगा। And this is generally in property development. तो मैंने कहा सिंपल सी बात है, जो रिकॉर्ड ऑफ रिकवरी होगा उसके हिसाब से एनपीए बनाना, और अगर एनपीए बन गया तो इसकी इनकम तब तक रिकॉग्नाइज नहीं होगी जब तक रियलाइज ना हो जाए। तो ये बेसिक सी बात आपने ध्यान में रख के चलनी है। फिर हमने एक टॉपिक डिस्कस किया था पार्शियल रिकवरी।
सर पार्शियल रिकवरी में क्या था? मैंने कहा पार्शियल रिकवरी में था थोड़ा सा झंझट। सर झंझट किस चीज का? झंझट इस चीज का कि कल को अगर कोई चीज एनपीए बन गई है, ठीक है, और उसकी पार्शियल रिकवरी हो रही है, तो मुझे कैसे पता चला जितना अमाउंट रिकवर हुआ है उसमें से प्रिंसिपल कितना है और इंटरेस्ट कितना है? हाँ सर ये नहीं पता चलेगा। तो या तो एग्रीमेंट में लिखा हो या इसको लेके अकाउंटिंग पॉलिसी हो। कम ऑन, या तो एग्रीमेंट में लिखा हो या इसको लेके अकाउंटिंग पॉलिसी हो। अब अपने को फ्लो में चलना है। अकाउंटिंग पॉलिसी हमेशा यूनिफॉर्म और कंसिस्टेंट मैनर में होनी चाहिए। ये अकाउंटिंग पॉलिसी किसके हिसाब से होगी? AS nine. AS nine कहता है इनकम को आप रिकॉग्नाइज कर लो जब सर्टेनिटी ऑफ रियलाइजेशन है। जब सर्टेनिटी ऑफ रियलाइजेशन है तो अगर ऐसा कोई एनपीए अकाउंट है जिसकी अमाउंट को पहले या तो आपने रिवर्स कर रखा है या आपने अकाउंट फॉर ही नहीं कर रखा, अब आप उसको अकाउंट कर सकते हो, यानी जो इंटरेस्ट रिसीव हो गया वो आपकी इनकम बन जाएगा। अब इसमें बस एक बात ध्यान रखनी थी जो आईसीएआई ने थोड़ा सा मसाला डाला था सर, वो क्या था कि ऐसा ना हो जो एनपीए वाला अकाउंट है वो जो तुमको इंटरेस्ट दे रहा है उसके लिए उसने तुमसे अलग से लोन ले रखा है। ऐसा ना हो जो बंदा एनपीए है वो जो तुमको इंटरेस्ट दे रहा है उसके लिए तुमसे उसने अलग से लोन ले रखा है, यानी interest should not be out of any fresh loan. ऐसा ना हो वो इंटरेस्ट रिकवर करने के लिए आपने उसको कोई फ्रेश लोन दे रखा हो। हाँ, किसने बोला? ये नया टॉपिक है, दिस इज द नया टॉपिक, तो इसको आपने नई फील के साथ अच्छे से करके चलना है, ठीक है sir. Then we discussed about a memorandum account, मतलब नकली अकाउंट, डमी अकाउंट। तो जनरली एनपीएस के केस में इंटरेस्ट अक्रू नहीं होता, बट अगर आप चाहो तो एक डमी अकाउंट बना के इंटरेस्ट अक्रू वगैरह कर सकते हो, only for your control purpose. अब ये जो डमी इंटरेस्ट है, क्या ये मेरे ग्रॉस एडवांस का पार्ट बनेगा? The answer is no. जो आपका ग्रॉस एडवांस होता है यानी एडवांस प्लस अक्रूड इंटरेस्ट, इसका पार्ट ये डमी इंटरेस्ट नहीं बनेगा। फिर अपन चले गए थे ब्रेक पे, फिर अपन चले गए थे ब्रेक पे, और ब्रेक के बाद अपन ने करे छोटे छोटे प्यारे प्यारे टॉपिक। पहला टॉपिक है इनकम फ्रॉम इन्वेस्टमेंट। इसमें सारी इन्वेस्टमेंट्स की इनकम आएगी, कौन सी नहीं आएगी? सब्सिडरी और जॉइंट वेंचर। जो भी आपके सब्सिडरीज और जॉइंट वेंचर से इनकम आ रही है वो इसमें नहीं आएगी। उसके बाद ये ब्रोकन पीरियड भी हमने बात की थी। सर ये ब्रोकन पीरियड वाला पॉइंट क्या था? 30 days is a full period. उसके अलावा आप 10-11 दिन का जो एक्स्ट्रा इंटरेस्ट देते हो that is a broken period. तो चाहे ब्रोकन पीरियड इंटरेस्ट हो चाहे कोई भी इंटरेस्ट हो, अगर आपने कोई ब्रोकन पीरियड इंटरेस्ट पे कर रखा है फ्रॉम द सिक्योरिटीज, तो ये नेट ऑफ हो जाएगा from the interest income on investment. तो बस एक ये छोटी सी बात आपने ध्यान रखनी है। बाकी अगले दो पॉइंट सिंपल सी बात कहते हैं कि अगर आपको कोई प्रॉफिट हुआ है on a sale of investment या आपको कोई प्रॉफिट हुआ है on a revaluation of investment, दोनों प्रॉफिट्स को चुपचाप पीएनएल में ले जाना।
Then we discussed about interest expense. Interest expense में क्या होता है? रेशियो एनालिसिस। रेशियो किसका? जो आपके डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिपॉजिट्स हैं उनका रेशियो निकालो, interest paid divided by average deposits during the period. उस इंटरेस्ट को आपने कंपेयर करना है विद द एक्चुअल इंटरेस्ट जो बैंक ने अपने रिकॉर्ड्स में डाल रखा है। अगर वहां पे कोई वेरिएंस मिलती है तो आप चेक करके चलो। फिर हमने बात की थी सर किसकी? वेटेड एवरेज इंटरेस्ट। ये कैसे निकलता था? क्वार्टरली बेसिस पे। वेटेड एवरेज इंटरेस्ट निकलेगा on the types of deposits outstanding at the end of quarter. इस इंफॉर्मेशन से आपने वेटेड एवरेज निकालना है, इसको कंपेयर करना है एक्चुअल रेट से जो as per the annual accounts है, एंड यहां पे कोई वेरिएंस मिलती है तो एनालाइज करके चलेंगे। फिर मैंने बोला था प्रीवियस ईयर से कंपेयर कर लो, मंथ ऑन मंथ कर लो, क्वार्टर ऑन क्वार्टर कर लो, एंड ये एवरेज बैलेंस कैसे निकलता है ये आपको बैंक से समझना पड़ेगा। फिर देखना है कि इंटरेस्ट सारे डिपॉजिट्स पे है, इंटरेस्ट कंप्लीट है। इंटरेस्ट कैसे लगेगा? As per the RBI, as per the bank की regulation, as per the agreement. और अगर ये इंटरनल इंटरेस्ट है, इंटरनल मतलब किसी ब्रांच को, किसी ब्रांच से आपने लोन लिया है तो उसकी इंटरेस्ट होगी as per the head office और as per the RBI guideline. Then last में हमने एक पॉइंट डिस्कस किया था सर, क्या? Operating expenses. सर ये टॉपिक तो हमको चुभा था। कैसे चुभा? छोटी सुई की तरह या बड़ी सुई? सर बड़ी सुई की तरह। बड़ी सुई का क्या मतलब था? V for vouching and verification, यानी आप इसके डॉक्यूमेंट्स वगैरह देख लो। डीआई का क्या मतलब था? डाइवर्जेंट ट्रेंड्स। क्या ये जो एक्सपेंस है ये सही ट्रेंड में जा रहा है या उल्टे ट्रेंड में जा रहा है? तीसरा क्या था? एस यू यानी सब्सटेंटिव एनालिटिकल प्रोसीजर, यानी आप थोड़े एनालिसिस वगैरह कर सकते हो कि ये खर्चा पिछली बार टोटल खर्चे का पांच परसेंट था, इस बार ये टोटल खर्चे का दस परसेंट हो गया, तो ये पांच से दस जो बढ़ा क्यों बढ़ा? एंड लास्ट पॉइंट था I for internal control. And last में हमने डिस्कस करे प्रोविजन। इसमें तीन तरह के प्रोविजन आपने ध्यान रखने हैं, provision for advances, provision for taxation and other types of provision. Provision for advances, provision for taxation and other types of provision. And sir इसमें प्रोविजन कैसे निकलता है हम सबको पता है, आपको आरबीआई का सर्कुलर देखना पड़ेगा, फिर देखना पड़ेगा प्रोविजन ठीक निकाला, प्रोविजन के लिए चेक करेंगे क्लासिफिकेशन, और क्लासिफिकेशन के लिए चाहिए breakup, breakup of the advances into different classification हमको देखना पड़ेगा from the ledger. Then comes your tax का प्रोविजन, वो आपने टैक्स के प्रोविजन को चेक करना है कि इन्होंने कैलकुलेशन ठीक करी है, एंड अदर एक्सपेंसेस का जो प्रोविजन है वो भी इन्होंने ठीक बनाया है या नहीं। यहां हमारी आज की पूरी की पूरी क्लास रिवाइज होती है। सबसे पहले सर आज हमने क्या पढ़ा? कंडक्टिंग एन audit. इसमें आपको छोटी छोटी बातें बस ध्यान में रख के चलनी है। सर क्या? सबसे पहले जब भी आप audit कंडक्ट करने जाओगे तो कुछ इनिशियल चीजें ध्यान रखना, इनिशियल कंसीडरेशन अपन इनको बोलते हैं। सबसे पहले क्या है सर? डिक्लेरेशन ऑफ इंडेटनेस, यानी अगर मैं बैंक audit करने जा रहा हूं, चाहे सेंट्रल audit या ब्रांच का audit, मुझे बताना पड़ेगा क्या मैंने बैंक से कोई क्रेडिट फैसिलिटी ले रखी है, क्या मैंने बैंक से कुछ लोन ले रखा है, क्या मैं बैंक को कुछ ओ करता हूं कि नहीं। Do I owe any money to the bank whatsoever. Then comes internal assignments of the bank. Internal assignments of the bank मतलब जो चीजें आपको पहले से पता थी उसी को मैं यहां रिलेट कर रहा हूं कि अगर आप एंटिटी के फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का audit कर रहे हो तो क्या आप उसका इंटरनल audit कर सकते हो? नारे बाबा ना, अरे नारे बाबा ना।
Section number 144, come on, section number 144, ये जो सेक्शन 144 है ये कहता है कि if you are doing the audit of the financial statement of a company then you can not provide certain kind of services, और उसके अंदर ही इंटरनल audit सर्विस आती है। ठीक है सर, तो यहां बैंक में इंटरनल audit का नाम क्या हो जाता है? Concurrent audit. तो आप ये कॉन्करेंट audit की सर्विस नहीं दे सकते। इसी के ऊपर आपको एक क्वेश्चन मिलेगा क्वेश्चन बैंक में, तो वो भी आपका इससे हो गया। ठीक है सर, अब सर प्लानिंग करते वक्त आपको कुछ प्रिलिमिनरी एंगेजमेंट एक्टिविटी करनी होती है, यानी the activities required by SA 210, SA 220, जो आपने प्लानिंग में ऑलरेडी पढ़ रखी है। देन हमने एक छोटा सा पॉइंट डिस्कस किया सर, क्या मैं हूं बैंक का आज का ऑडिटर, यानी आज का चार्टर्ड अकाउंटेंट। इससे पहले भी एक एक्स था बैंक का, एक्स मतलब मेरे से प्रीवियस ऑडिटर, मेरे से प्रीवियस ऑडिटर। तो बताओ आज का audit एक्सेप्ट करने से पहले, हाँ तो मैं आपको क्या बता रहा था कि आपको ना कहीं ना कहीं कम्युनिकेट करके चलना पड़ेगा विद द प्रीवियस ऑडिटर, यानी आपसे पहले जो चार्टर्ड अकाउंटेंट ऑडिटर था, you need to communicate with that auditor. क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर, यानी हमको उससे कहीं ना कहीं, हमको उससे कहीं ना कहीं क्या लेना पड़ेगा, एक सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा जिसको बोलते हैं नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट। ऐसे 210 वही है, ऐसे 510 वही है, audit रिस्क वही की वही है, तो वही आपने देखनी है। अब सर एक बात बताओ, टीम कैसी होनी चाहिए? क्वालिफाइड और एक्सपीरियंस्ड होनी चाहिए, बेसिक बात ध्यान रखना। फिर हमने एक बहुत ही प्यारा टॉपिक स्टार्ट किया था सर, इसका नाम क्या था? Understanding the risk management process. सारे बच्चे बताओ रिस्क मैनेजमेंट क्या होती है? सर सबसे पहले रिस्क को आइडेंटिफाई करो, आइडेंटिफाई करके मेजर करो कौन सी क्वालिटी की रिस्क है और कौन सी बेकार रिस्क है। जो क्वालिटी की रिस्क है जिसपे फोकस करना है उसको मॉनिटर करके चलेंगे। So identify, measure and monitor the risk. इसके लिए आप क्राइटेरिया वगैरह बनाओगे, लिमिट्स वगैरह सेट करके चलोगे। अब रिस्क है तो कंट्रोल है, रिस्क है तो कंट्रोल है, रिस्क है तो कंट्रोल है, यानी आपने बात करनी थी कंट्रोल एक्टिविटीज की। सारे बच्चे जल्दी से बताइए सर, क्या जो आपकी कंट्रोल एक्टिविटीज है हम किसको कंट्रोल करके चलेंगे? सर एयरपोर्ट पे अगर कोई सेलिब्रिटी आती है, एयरपोर्ट पे अगर कोई सेलिब्रिटी आती है तो हमें किसको कंट्रोल करना पड़ता है? पेप्स को। हमें लिमिट लगानी पड़ती है, हमें पेप्स को कंट्रोल करना पड़ता है। यानी आपने बात याद रखनी है लिमिट वाली। पेप्स का मतलब क्या था? Physical security, approval of the transaction, approval of the exceptions, as well as P for planning था, यानी आपने कंटिजेंसी प्लानिंग करनी, कल को कुछ दिक्कत आई तो अपन क्या करेंगे। एंड एस का मतलब था सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटी, सारे काम डिवाइडेड होने चाहिए, एक ही बंदा सारे काम ना करें। तो ये आपने बेसिक कंट्रोल एक्टिविटीज ध्यान रखनी थी। फिर मैंने कहा था मॉनिटरिंग को संभाल के रखना क्योंकि आगे काम आएगा। सर ये सारी चीजों को मॉनिटर करने के लिए एक रिस्क मैनेजमेंट यूनिट लगेगा। अब रिस्क मैनेजमेंट यूनिट को मॉनिटर करने के लिए चाहिए इंफॉर्मेशन, ये इंफॉर्मेशन कहां से आती है? रिलायबल इंफॉर्मेशन सिस्टम, जिसमें से आपको फाइनेंशियल, कंप्लायंस और ऑपरेशनल इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। और इस पूरी प्रक्रिया पे किसकी नजर रहेगी? Big boss, big boss, big boss, यानी TCWG will have a oversight over the whole risk management process. तो बस आपने यही पांच बातें ध्यान रखनी है। टीसीडब्ल्यूजी की नजर, risk, control, monitor and last में आ जाता है रिलायबल इंफॉर्मेशन सिस्टम। क्लियर है? क्लियर है सर। इसके बाद मैंने एक छोटा सा टॉपिक और आपको पढ़ाया था सर, प्लानिंग वाला। प्लानिंग के अंदर मैंने आपको कहा था प्लानिंग की समरी बनानी जरूरी है। सर प्लानिंग की समरी बनानी जरूरी क्यों है? तीन चीजों के लिए। प्लानिंग से क्या पता लगता है? Nature, timing and extent of procedure. यहां बोलो scope and extent of procedure. दूसरी चीज, जब भी आप समराइज करोगे तो क्या सारे इश्यूज को समराइज करोगे, सारी रिस्क को समराइज करोगे, सारे कंट्रोल्स को समराइज करोगे? मैंने कहा नहीं, सिग्निफिकेंट को। It will highlight the significant issues, significant risk, plus आप कंट्रोल्स पे कितना रिलाई कर रहे हो। एंड हम कर क्यों रहे हैं? कई बच्चों के तो मन में आया ये टॉपिक हम पढ़ क्यों रहे हैं? मैंने कहा एविडेंस के लिए। आपके पास एक एविडेंस रहेगा कि आपने पूरे audit को प्रॉपरली प्लान किया था, आपने सारी रिस्क को रिस्पॉन्ड किया। सर रिस्क कौन सी थी? ईपीएस, इंगेजमेंट, परवेसिव और स्पेसिफिक रिस्क। क्लियर है? क्लियर है सर। अब आ जाओ नेक्स्ट टॉपिक पे, जो आज हमने पढ़ा, एकदम प्यारा टॉपिक था। अरे एकदम प्यारा टॉपिक था, उसका नाम क्या था? Internal controls over advances. डुन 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 डुन, अरे डुन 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 डुन, स्क्रीन पे मत देखना, चक्कर आ जाएंगे। हाँ sir, internal controls over advances में सर क्या था? मैंने कहा फ्लो में रिवाइज करते हैं। This is nothing but the process जिसके थ्रू बैंक लोन सैंक्शन करता है। सबसे पहले बैंक क्या चेक करेगा? सपोज मेरे सामने आता है मुन्ना, मुन्ना माइकल। अब अगर मेरे सामने मुन्ना माइकल आता है तो मैं मुन्ना माइकल को लोन देने से पहले क्या चेक करूंगा? क्या ये क्रेडिट वर्दी है, क्या ये बंदा लायक है या नालायक है, यानी I will check the credit worthiness. उसके बाद जाके मैं डॉक्यूमेंटेशन वगैरह करूंगा। सर डॉक्यूमेंटेशन किसकी? जो वो मुझे सिक्योरिटी दे रहा है, लेटर ऑफ हाइपोथिकेशन है, और बाकी जो डॉक्यूमेंटेशन बनते हैं वो मैं कंप्लीट करूंगा। देन मैं चेक करूंगा कंप्लायंस। सर कंप्लायंस किसकी? टर्म्स ऑफ सैंक्शन के साथ, इसके ऊपर हमने एमसीक्यू भी किया था। और एंड यूज ऑफ फंड्स, कि सामने वाला फंड्स को किस पर्पस के लिए यूटिलाइज करेगा, ये भी मेरे को चेक करके चलना है। So compliance with the sanction and end use of fund. तो सर ये तो भूमिका हो गई। इसके बाद सर क्या होगा? एक हाथ दे एक हाथ ले, एक हाथ दे एक हाथ ले। सर एक हाथ दे एक हाथ ले मतलब इधर से हमने लोन दिया, उधर से हमको क्या मिली? सिक्योरिटी। अब ये जो सिक्योरिटी लोगे, ये आप ज्यादा वैल्यू की लोगे या कम वैल्यू की? सर ज्यादा वैल्यू की, यानी लोन कम वैल्यू का, सिक्योरिटी ज्यादा वैल्यू की, ये जो बीच की चीज है इसको कहते हैं मार्जिन। तो आपके पास एडिक्वेट मार्जिन होना चाहिए कि कल को सिक्योरिटी की वैल्यू गिर तो नहीं गई। ठीक है सर। फिर आपने थ्री टाइप्स ऑफ सिक्योरिटीज ध्यान रखनी है। सर क्या?
अगर ये जो सिक्योरिटी है शेयर डिबेंचर जैसी है तो ये बैंक के नाम में रजिस्टर होगी। अगर ये सिक्योरिटी इमूवेबल प्रॉपर्टी है तो आपको एक एग्रीमेंट करना पड़ेगा या टाइटल डीड अपने नाम में ले लो, ठीक है सर। एंड थर्ड पॉइंट क्या था, अगर ये गुड्स हैं तो चेक करो गुड्स की पोजेशन आपके पास है एज अ बैंक, अगर हाँ तो उसको टेस्ट चेक कर लो गुड्स की क्वालिटी ठीक है। अगर गुड्स उसके वेयर हाउस में है तो फिर आपको वहां पे भी टेस्ट चेकिंग वगैरह ध्यान रख के चलनी पड़ेगी। फिर आती बात ड्रॉइंग पावर की, इसमें ना कुछ मजेदार पॉइंट थे। क्या था, ड्रॉइंग पावर का रजिस्टर बनता है, हमको पहली बार इस टॉपिक में पता चला, एंड ये मंथली अपडेट भी होता है। जो भी अकाउंट है with in the drawing power होना चाहिए। अगर अकाउंट ईयू होता है, अगर अकाउंट ईयू होता है तो आपको हायर अथॉरिटीज को बताना होता है। सर ये ईयू का क्या मतलब था? ई फॉर एक्सपोजर, जो अकाउंट का एक्सपोजर है it is more than the sanction limit और ड्रॉइंग पावर। ये अकाउंट इरेगुलर हो चुका है, पैसे ही नहीं दे रहा, या फिर यू का मतलब था it is against unapproved security, तो भी आपको हेड ऑफिस को बताना पड़ेगा। एंड लास्ट में हमने एक छोटा सा पॉइंट डिस्कस किया था सर, क्या जितने भी अकाउंट्स है उनके ऑपरेशंस को साल में एक बार रिव्यू कर लेना चाहिए। जितने भी अकाउंट्स हैं उनके ऑपरेशंस को साल में एक बार रिव्यू कर लेना चाहिए, या फिर फ्रीक्वेंट इंटरवल्स पे इफ इट इज रिक्वायर्ड। बस इतना ही पढ़ा था हमने, हाँ बस इतना ही पढ़ा था, कुछ और नहीं पढ़ा था, नहीं कुछ और नहीं पढ़ा था। यहां आपका पूरा का पूरा bank audit gets completely revised. नहीं सर, एक टॉपिक और पढ़ा था, एक टॉपिक और पढ़ा था, मैंने कहा क्या, इत्थे तो देखो आईसीआई के स्टडी मटेरियल का back question, importance of KYC norms in the auditor's perspective. Auditor के पर्सपेक्टिव में जो केवाईसी नॉर्म्स है उसका क्या इंपॉर्टेंस है। तो मैंने कहा था सबसे पहले क्या तुम केवाईसी नॉर्म पे टूट पड़ोगे, मनी लॉन्ड्रिंग की गाइडलाइन पे टूट पड़ोगे, या भूमिका बनाओगे? सर भूमिका बनाएंगे। तो मैंने कहा भूमिका कैसे बनाएंगे? मनी लॉन्ड्रिंग से क्या होता है? फ्रॉड होता है। यस सर, तो ऐसे लिखो, ऐसे 240 auditor's responsibility relating to fraud in an audit of financial statement. Come on, auditor's responsibility relating to fraud in an audit of financial statement. हमें इसमें क्या करना है? मैंने कहा हमें सबसे पहले रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट देखनी है ड्यू टू फ्रॉड, फिर उस पर रिस्पॉन्ड करना है, टेस्ट करना है, एविडेंस कलेक्ट करना है। कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे? By maintaining a attitude of professional scepticism. भूमिका रेडी है। अब सर इसके बाद <coughs> इसके बाद क्या करना है? बैंक के पॉइंट ऑफ व्यू से देखो, क्या बैंक को फ्रॉड के लिए कोई गाइडलाइन दी है? हाँ, आरबीआई ने गाइडलाइन दी है कि आपको ना प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग करनी है और केवाईसी नॉर्म्स को फॉलो करना है। इसके लिए जो गाइडलाइन दी है इसको दोनों को मिला दो तो क्या बन गई? KYC norms, anti money laundering guidelines. आहा हा, KYC norms, anti money laundering guidelines, sir उल्टा बोल दिया, KYC guidelines, anti money laundering standards, या दो बार तीन बार रिवाइज करोगे तो आ जाएगा दिमाग में। KYC guidelines, anti money laundering standards, clear है सर। अब बैंक का काम क्या है, इन स्टैंडर्ड्स और गाइडलाइंस को अपने प्रोसीजर्स में डाले, अपने कंट्रोल्स में डाले। Bank should form the procedures and controls around them, ताकि वो फ्रॉड को रिकॉग्नाइज करे और रिपोर्ट करे, ताकि वो मनी लॉन्ड्रिंग एक्टिविटीज को रिकॉग्नाइज करे और रिपोर्ट करे। यहां आपका फ्रॉड वाला टॉपिक भी रिवाइज हो जाता है।
सो, मित्रों, आई होप कहीं ना कहीं बैंक audit को रिवाइज करके आपको मजा आ गया। ये जो चीज मैंने आपको एक घंटे में कराई, ऑटोमेटिकली आप आराम से इसको 1 टू 1.5 आवर्स में, अब जब नेक्स्ट टाइम बैंक उठा, audit उठाओगे तो इसको सेल्फ रिवाइज भी कर सकते हो। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि जैसे ये रिवीजन हो जाती है इस बार अपने क्वेश्चन बैंक पे भी चले जाना, क्योंकि जब आप वो क्वेश्चंस करोगे तो ऑटोमेटिकली आपकी एक सेकंड रिवीजन भी हो जाएगी इसी के साथ। तो इसी तरह खुशी खुशी मन लगाकर पढ़ते रहें, खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। लगे रहो मित्रों।